ओके सो आज हमारा जो सेशन है 16 इसके अंदर हम चैप्टर 16 जो है हॉब्सन का वो स्टार्ट करने जा रहे हैं। और हम लोगों ने हायर ऑर्डर differential इक्वेशंस को स्टडी किया था डिटेल में। उससे पहले हम linear differential equation first order की जो है उसको भी स्टडी किया था, फिर second order को स्टडी किया था। तो उसमें अगर आप लोगों को याद हो तो जो इक्वेशन होती थी, एक दफ़ा हमने इक्वेशन इस तरह से लिखी थी, जो nth order differential higher order differential equation की मैं बात कर रहा हूँ ना तो हमने लिखा था कि जी ये जनरल फॉर्म एक होती है nth order differential equation की प्लस वन प्लस में ए वन और d y by d x और a naught equal to zero. तो उसमें आ, हमने कहा था कि ये जो है ODE है लीनियर ODE है ये विद कांस्टेंट कोएफिशिएंट्स है। कांस्टेंट कोएफिशिएंट्स क्योंकि आपके जितने भी कोएफिशिएंट्स आ रहे हैं डेरिवेटिव्स के साथ वो डिपेंड नहीं करते वेरिएबल के ऊपर। ओके सो अब ये है कि उसके बाद हमने केस पढ़ा था। मेरा ख्याल है उसकी कोई जनरल फॉर्म हमने इस तरह करके लिखी थी alpha x plus alpha plus beta x to the power n and then nth derivative फिर इसी तरह से इसका n minus one coefficient n minus one derivative etcetera plus so on plus alpha plus beta x first derivative और plus constant a naught y चलिए उसको कह लें was equal to some function ठीक है? ऊपर जो इक्वेशन मैंने लिखी है वो होमोजेनियस है, नीचे मैं जो इक्वेशन लिखने जा रहा हूँ वो इन जनरल जो है वो इनहोमोजेनियस होगी। तो ये दो केसेस हमने पढ़े थे। अच्छा इन दोनों में जो कॉमन बात है ना, वो ये है कि इनके जो कोएफिशिएंट्स हैं, वो फ़ंक्शंस हैं, ठीक है? तो इसमें क्या है? वेरिएबल कोएफिशिएंट है। ये मैं सिर्फ़ आपको रिव्यू दे रहा हूँ जो हमने पहले चीज़ की है। फिर हमने कुछ टेक्निक्स सीखी थी इन दोनों की।
कांस्टेंट कोएफिशिएंट्स के लिए तो बहुत आसान होता था हमारे लिए सॉल्व करना। मेथड ऑफ अनडिटरमिन्ड coefficients हमने इस्तेमाल किया था, जो मेन मेथड था हमारा वहाँ पे। वेरिएबल कोएफिशिएंट के अंदर हमने वेरिएशन ऑफ पैरामीटर तक हम पहुँचे थे। एक और मेथड था पार्शियली नॉन कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन का, तो हमने डिफरेंट टेक्निक्स जो है वो इस्तेमाल की थी। उसमें कभी भी हमने इन फंक्शंस, ये जो ये जो हमारे कोएफिशिएंट्स आ रहे होते हैं डेरिवेटिव्स के साथ, इन कोएफिशिएंट, क्योंकि ये कोएफिशिएंट्स भी तो फंक्शन है ना। आ, मिसाल के तौर पे अगर आप सेकंड ऑर्डर लिखें, फॉर एग्जांपल अगर आप सेकंड ऑर्डर differential इक्वेशन लिखें तो आप कैसे लिखेंगे? आप लिखेंगे alpha plus beta x square, ठीक है, और d y d square y by d x square plus alpha plus beta x और d y by d x plus alpha naught y equals f x. अच्छा, अब ये जो सेकंड ऑर्डर differential इक्वेशन है, इसके साथ भी आप देखें ये जो कोएफिशिएंट्स आ रहे हैं, these coefficients are also functions. और अगर आपको याद हो तो इसी की जो जनरल फॉर्म हम लिखते थे इस इक्वेशन की, वो हम इस तरह से लिखते थे रीअरेंजिंग करने के बाद, y double prime x plus p of x, ये लीनियर differential इक्वेशन की मिसाल है, y prime of x plus q of x y of x and then this is equal to f of x, ठीक है ना। तो ये जो पी एक्स और क्यू एक्स हुआ करते थे ये भी फंक्शंस होते थे, लेकिन पहले हमने इनके ऊपर सिर्फ ये कंडीशन लगाई हुई थी कि ये कंटिन्यूअस फंक्शन होने चाहिए। बाय डेफिनेशन फंक्शन कंटिन्यूअस होना चाहिए, तभी आप उसका डेरिवेटिव डिफाइन कर सकते हो, आप उसकी इक्वेशन, differential इक्वेशन बना सकते हो। तो पी एक्स और क्यू एक्स को हम सिंपल फंक्शंस लिया करते थे, कंटिन्यूअस फंक्शंस। आज के लेक्चर में हम इनके ऊपर एक एक्स्ट्रा कंडीशन इंपोज करेंगे और वो कंडीशन है कि ये एनालिटिक फंक्शन भी हों। हमारे जो पी एक्स और क्यू एक्स आ रहे हैं, कोएफिशिएंट्स आ रहे हैं, वो वेरिएबल तो होंगे लेकिन साथ साथ वो क्या है, एनालिटिक फंक्शंस भी होंगे। तो एनालिटिक फंक्शंस की जो है वो एक डेफिनेशन यहाँ पे आपको नजर आ रही है। आपने टेलर सीरीज को पढ़ा होगा, हमने एक सेशन भी किया था कुछ अर्सा पहले जहाँ पे हमने सीरीज की बात की थी। तो यहाँ पे एनालिटिक फंक्शन की डेफिनेशन ही दी गई है कि एक फंक्शन एनालिटिक होता है किसी खास रेंज के अंदर, ठीक है ना। मिसाल के तौर पे अगर मैं अपनी एक रेंज डिफाइन कर लूं एक्स नॉट, तो मैं जो फंक्शन लिखा लिखूंगा, मतलब ये वाला जो फंक्शन है इसको मैं एफ ऑफ एक्स कहूंगा। तो ये एफ ऑफ एक्स जो फंक्शन है ये कन्वर्जेंट वैल्यू देगा किसी खास रीजन में इस एक्स नॉट के इर्द गिर्द। यानी मेरा जो फिर एक्स होगा वो यहाँ हो सकता है, यहाँ हो सकता है, यहाँ हो सकता है, वो किसी भी इस रीजन में कोई भी पॉइंट हो सकता है। तो उस पॉइंट के ऊपर अगर आप वन डायमेंशन की बात करेंगे तो लेट से ये मेरा एक्स है। तो एक्स और एक्स नॉट के दरमियान जो डिफरेंस है वो आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है, ये वाली term x minus x naught ठीक है? और उस पॉइंट के ऊपर जो फ़ंक्शन का डेरिवेटिव है वो डिफाइन होना चाहिए, जो कि एफ़ एन एक्स नॉट के तौर पे लिखा हुआ है। मैथ की ज़ुबान के अंदर इसको ओपन डिस्क बोला जाता है और उसके लिए डॉटेड लाइन यूज़ की जाती है। मतलब इस तरह से इसको रिप्रेजेंट किया जाता है मैथ वाले। आ, इस तरह से इसको करते हैं और इसको वो बोलते हैं ये ओपन डिस्क है। और इसका मतलब ये होता है कि इसके अंदर ये जो पॉइंट है एक्स नॉट इसके ऊपर उस फ़ंक्शन का डेरिवेटिव जो है वो एग्जिस्ट करना चाहिए और सिर्फ़ एक डेरिवेटिव नहीं बल्कि इन्फिनिट डेरिवेटिव उसमें एग्जिस्ट करने चाहिए। और फिर आप इसको डिवाइड कर रहे हो जस्ट एक नंबर के साथ एन फैक्टोरियल के साथ। तो first derivative second derivative third derivative तो तमाम डेरिवेटिव जो हैं वो उस एक्स नॉट के इर्द गिर्द उस फ़ंक्शन के अगर एग्जिस्ट करते हैं और उनकी टेलर सीरीज़ जो है वो किसी फ़ंक्शन एफ़ ऑफ़ एक्स की तरफ़ कन्वर्ज करती है तो ऐसे फ़ंक्शन को एनालिटिक फ़ंक्शन क्या कहा जाता है। ठीक है? ये बात समझ आ गई आपको? तो एनालिटिक फ़ंक्शन को अगर आप सादा लफ्जों में बताना चाहें तो आप कहेंगे फ़ंक्शन कंटिन्यूस तो है ही है, लेकिन उसको आप एक कन्वर्जेंट पावर सीरीज़ की फॉर्म में लिख सकते हैं। अगर कोई फ़ंक्शन एनालिटिक फ़ंक्शन हो तो उसको इस तरह से किसी कन्वर्जेंट पावर सीरीज़ की फॉर्म में लिखा जा सकता है। और यहाँ पे वो टेलर सीरीज़ आपको नज़र आ रही है कि टेलर सीरीज़ में लिखा है, लेकिन आप इस फ़ंक्शन को किसी भी कन्वर्जेंट सीरीज़ की फॉर्म के अंदर लिख सकते हैं और उसका जो रेडियस ऑफ़ कन्वर्जेंस है, रेडियस ऑफ़ कन्वर्जेंस क्या चीज़ होगी कि मतलब एक रेंज होगी, लेट से आर, उस रेंज के दरमियान, उस रेडियस ऑफ़ कन्वर्जेंस के अंदर अंदर आप उस फ़ंक्शन को कन्वर्जेंट कह सकते हैं। उसके बाहर वो कन्वर्जेंट है या नहीं, वो एक अलहदा बहस है। उसमें फिर आगे मजीद मैथमेटिक्स की बहसें आ जाती हैं, मुख्तलिफ़ तरह की डिस्क आ जाती हैं। कॉम्प्लेक्स वेरिएबल्स के अंदर जाके हम इसको मजीद डिटेल में स्टडी करेंगे जब हम कहेंगे कि हमारा जो वेरिएबल है वो कॉम्प्लेक्स है। अभी जो हमारा वेरिएबल एक्स है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल, उसको हम रियल ले रहे हैं, तो मैं रियल लाइन के ऊपर ही इसको डिफाइन कर रहा हूँ। लेकिन जब आप इसको एक्सटेंड करेंगे कॉम्प्लेक्स के अंदर तो फिर ये मोर जनरलाइज्ड जो है वो ट्रीटमेंट होगा। आप लोगों को याद होगा कि हमने जितनी भी अभी तक डिस्कशन की है differential इक्वेशंस की, उसमें जितने भी हमने फ़ंक्शंस लिए थे उसमें एक्स के बारे में हमने नहीं कहा था कि ये कॉम्प्लेक्स है या रियल है। उसकी एक रीजन ये है कि ये जितना भी एनालिसिस हम कर रहे हैं ये कॉम्प्लेक्स नंबर्स के लिए भी वैलिड होता है। शर्त सिर्फ़ ये होती है कि जब आप x को कॉम्प्लेक्स कह देंगे, आप कहेंगे कि हमारा वेरिएबल कॉम्प्लेक्स है तो फिर उसके ऊपर एनालिटिक फ़ंक्शन होने की कंडीशन भी लगानी पड़ेगी। तो कॉम्प्लेक्स प्लेन के अंदर भी वो डिफरेंशिएबल होना चाहिए। तो वो जब हम कॉम्प्लेक्स वेरिएबल पे जाएँगे तो मजीद उसकी डिस्कशन आएगी। लेकिन हॉब्सन ने जो, जब इसको डिफाइन किया है और Power Series Method को डिफाइन किया है तो उसने स्टार्ट ही कॉम्प्लेक्स फ़ंक्शन से ले लिया है एनालिटिक फ़ंक्शन और कॉम्प्लेक्स फ़ंक्शन से ले लिया है, ताकि उसको फिर वो अगले चैप्टर के अंदर जाकर इस्तेमाल कर सके। तो आप इसको फ़िलहाल रियली समझ लें, लेकिन सेम मेथड जो है, वो कॉम्प्लेक्स के ऊपर भी वैलिड है, उसके ऊपर भी इसको लगाया जा सकता है। सो, इस इस सारी गुफ्तगु का मकसद जो मैंने अभी आपके सामने की है <clears throat> वो ये है कि अगर आपका जो पी एक्स और क्यू एक्स है जो कि आप यहाँ पर देख रहे हैं which are the variable coefficients of your equation वो अगर एनालिटिक फ़ंक्शन होंगे तो इसका मतलब होगा कि उन्हें किसी पावर सीरीज़ की फॉर्म में लिखा जा सकता है। फिर आप उन फ़ंक्शंस को <clears throat> किसी पावर सीरीज़ की फॉर्म में लिख सकते हैं। और इस जस्टिफिकेशन को, इस जवाज को इस्तेमाल करते हुए हमें ये कॉन्फिडेंस आएगा कि हम जब सोल्यूशन लिखना चाहेंगे differential इक्वेशन का तो उसका सोल्यूशन एक एनालिटिक फ़ंक्शन की शक्ल में लिखेंगे और चूँकि वो एनालिटिक फ़ंक्शन होगा तो इसलिए हम उसको एक कन्वर्जेंट Power Series में लिख सकते हैं। डाइवर्जेंट नहीं होनी चाहिए क्योंकि अगर आपका फ़ंक्शन ही डाइवर्जेंट हो गया और आपकी सीरीज़ डाइवर्जेंट हो गई तो इसका मतलब सोल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करता तो फिर आप सोल्यूशन नहीं निकाल पाओगे। लेकिन उसके भी कुछ केसेस हैं, वो भी मैं, हम इसके ऊपर बात करते हैं कि डाइवर्जेंट अगर हो जाए सीरीज़ तो उसका क्या तरीकाकार होता है। ठीक है जी? अभी चलते हैं सो हम अब हम उस डिस्कशन करेंगे थोड़ी सी कि जब आप differential इक्वेशन को Power Series Method से करना चाहेंगे तो आप चेक करेंगे कि आपके जो coefficients हैं वेरिएबल coefficients हैं पी एक्स और क्यू एक्स वो एनालिटिक फ़ंक्शंस हैं या नहीं है। तो अगर वो एनालिटिक हैं, ठीक है, मुझे यहाँ पे लिखना चाहिए इफ़ आपका जो पी, अब देखें यहाँ पे इसने उसको x की बजाय z कह दिया वेरिएबल को, क्योंकि z आपको याद होगा कि कॉम्प्लेक्स नंबर्स के अंदर भी हमने कॉम्प्लेक्स एक जनरल कॉम्प्लेक्स नंबर को z से रिप्रेजेंट किया था ना तो z को आप लिख सकते हो a plus आई बी और उसका जो कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट होगा वो होगा a minus आई बी ठीक है ना? तो वो इसलिए z इस्तेमाल कर रहा है, लेकिन अगेन मैंने बात की कि ये जो एनालिसिस है, ये कॉम्प्लेक्स नंबर्स के लिए भी ठीक है और रियल नंबर्स के लिए भी ठीक है। तो इससे भी आपने परेशान नहीं होना कि हम z को कॉम्प्लेक्स ले रहे हैं या नहीं रहे, ले रहे। But in general they can be complex क्योंकि रियल भी जो होता है वो कॉम्प्लेक्स का ही एक पार्ट होता है। रियल नंबर क्या होता है? एक ऐसा नम, ऐसा कॉम्प्लेक्स नंबर जिसकी जिसका जो इमेजिनरी पार्ट है वो ज़ीरो यानी बी को आप ज़ीरो कर दें तो फिर वो वो ही क्या बन जाता है? रियल नंबर बन जाता है। सो इससे आपने परेशान नहीं होना। तो अभी हम जनरल केस लिख रहे हैं, इसीलिए इसको कॉम्प्लेक्स पावर सीरीज़ कह रहे हैं। तो मैंने अभी अर्ज़ की कि अगर आपके P X P Z and Q Z are analytic अगर वो एनालिटिक फ़ंक्शंस हैं तो फिर आप उनको पावर सीरीज़ की फॉर्म में लिख सकते हो। तो उनकी जो पावर सीरीज़ लिखी हुई है, वो यहाँ पे लिखी हुई है। तो पी जी को हमने इस तरह से एक पावर सीरीज़ में लिखा है P P N Z minus Z naught power N और इसी तरह क्यू जी को हमने लिखा है एक पावर सीरीज़ बना के Q N Z minus Z naught power N इसमें पी एन और क्यू एन जो है they are coefficients constant numbers और z जो है वो वेरिएबल है। Z नॉट यहाँ पर आ, वो एक्स नॉट का किरदार अदा कर रहा है जो यहाँ पे हमने देखा था ना ये यहाँ पे हमने देखा था कि एक्स नॉट आता है। तो उस एक्स नॉट को चूँकि अब हम z ले रहे हैं तो z नॉट यहाँ पे आ जाएगा। तो z नॉट वो पॉइंट है जिसके अराउंड आप इसकी पावर सीरीज़ एक्सपेंशन कर रहे हैं ठीक है? मसलन ये कि आपके पास एक पॉइंट होगा लेट से z नॉट ये कॉम्प्लेक्स प्लेन में भी हो सकता है रियल प्लेन में भी हो सकता है। तो इसके अराउंड एक खास रीजन है जिस रीजन के अंदर अंदर मैंने उस रीजन का रेडियस आ रहा है उस रीजन के अंदर अंदर अगर आप कोई पॉइंट लेंगे लेट से z तो उस z नॉट के अराउंड इस z वेरिएबल के ऊपर इसकी जो एक्सपेंशन लगाएँगे, आप पावर सीरीज़ बनाएँगे, वो ये पी z और क्यू z बनेगी। तो ये डेफिनेशन है टेलर सीरीज़ से भी आप ले सकते हैं पावर सीरीज़ की डेफिनेशन भी कह सकते हैं। तो ये काम यहाँ पे किया गया। तो ये उसी वक्त पॉसिबल हो सकता है अगर आपके फ़ंक्शंस एनालिटिक हो बाय डेफिनेशन अगर वो एनालिटिक फ़ंक्शन नहीं है तो फिर आप उनको टेलर सीरीज़ की फॉर्म में नहीं लिख सकते क्योंकि उनका एंथ डेरिवेटिव मौजूद नहीं है। मतलब उनके इन्फिनिटली वो डिफरेंशिएबल नहीं है। तो फिर आप उनको पावर सीरीज़ में नहीं लिख सकते। तो ये जवाब अगर हमारे पास है, अगर हमारे पास पीजी और क्यूजी एनालिटिक फ़ंक्शन हो गए हैं तो फिर हम पावर सीरीज़ में उनको लिखेंगे। और अगर पीजी और क्यूजी को पावर सीरीज़ में लिखा जा सकता है तो फिर जो हमारा सोल्यूशन होगा उसको भी पावर सीरीज़ में लिखा जा सकता है, राइट हैंड साइड पे भी और लेफ़्ट हैंड साइड के ऊपर भी। ठीक है जी? अगर वो एनालिटिक फ़ंक्शन नहीं होंगे तो फिर क्या कंडीशन होगी उसको भी हम डिस्कस करते हैं। अच्छा इसके बाद नेक्स्ट एक डिस्कशन है कि हर differential इक्वेशन के अंदर आप जो डिफरेंट पॉइंट्स हैं वो आप तलाश करेंगे जिनको हम एनालिटिक ऑर्डिनरी और सिंगुलर पॉइंट्स कहते हैं।
ठीक है? So let's discuss the ordinary and singular points. अच्छा, ऑर्डिनरी पॉइंट कहा जाता है ऐसा point, so if z naught, ठीक है, उसी फार्मूले में if z naught is ordinary point, अगर वो ऑर्डिनरी पॉइंट होगा, ठीक है, तो इसका मतलब होगा कि जो पी जी और क्यू जी हैं वो एनालिटिक हैं, are analytic and have finite value, तो फिर उनकी फाइनाइट वैल्यू होगी, मतलब वो इन्फिनिट नहीं होंगे, ठीक है ना, उनकी फाइनाइट वैल्यू होगी, डाइवर, डाइवर्ज नहीं करेंगी वो सीरीज जो है, वो डाइवर्ज नहीं करेंगी, कन्वर्जेंट होगी। तो ये एक डेफिनेशन सादा सी होगी। तो अब हम क्या किया करेंगे, हमारे पास जब भी differential इक्वेशन आएगी तो हम सबसे पहले उसका, उसको स्टैंडर्ड फॉर्म के अंदर लिखेंगे, ठीक है ना। स्टैंडर्ड फॉर्म ये जो मैंने यहाँ पे लिखी हुई है, this is the standard form of ODE। तो स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने के बाद आप पी एक्स और क्यू एक्स या पी जी और क्यू जी जो है वो आइडेंटिफाई करेंगे कि कौन से इसके वेरिएबल coefficients हैं, वही फंक्शन बन जाएंगे। एंड then आप क्या करेंगे, उसको चेक करेंगे जो पॉइंट हमें दिया गया होगा, जिस पॉइंट के ऊपर आपने, अ, उस, अ, ODE को चेक करना है, differential इक्वेशन को, वो आमतौर पे जीरो होता है। जीरो और इन्फिनिटी बड़े मशहूर पॉइंट्स हैं। मिसाल के तौर पे आप जी नॉट को जीरो लेंगे तो अगर जी नॉट पे जीरो पे अगर आपके बी जी और क्यू जी डाइवर्जेंट नहीं हो रहे तो आप कहेंगे कि जी z is equal to zero जो है वो एक ऑर्डिनरी पॉइंट है। इसी तरह इन्फिनिटी के ऊपर भी आप ये काम कर सकते हैं, या कोई और पॉइंट जो भी उन्होंने दिया होगा, one two three, and it can be anything, in general it can be any complex number. लेकिन अगर आपका जो जी नॉट है, if z naught is singular point, तो फिर आपके जो P Z and Q Z हैं वो फाइनाइट नहीं होंगे, मतलब ये कि वो इन्फिनिट हो जाएंगे, डाइवर्जेंट हो जाएंगे। तो अगर ऐसा हो रहा है तो हम कहेंगे कि वो वाला पॉइंट जो है वो सिंगुलर पॉइंट है, ठीक है। तो ये बेसिक डेफिनेशन है। फिर सिंगुलर पॉइंट्स की भी दो इकसाम है आगे, एक को कहा जाता है एसेंशियल सिंगुलर पॉइंट और एक को कहा जाता है नॉन एसेंशियल सिंगुलर पॉइंट, या एक को कहा जाता है रेगुलर सिंगुलर पॉइंट और दूसरे को कहा जाता है इररेगुलर सिंगुलर पॉइंट। तो इसीलिए यहाँ पर एक थ्योरम नीचे है जो मैंने नोट के तौर पे लिखा हुआ है, और इसमें आप देखें कि यही बात की जा रही है कि अगर हम आप, अब होना तो ये चाहिए कि अगर पीजी और क्यूजी जो है, वो फाइनाइट नहीं रहे, ठीक है? और किसी पॉइंट जी नॉट के ऊपर, और वो फाइनाइट नहीं है तो इसका मतलब ये है कि हम उनका सोल्यूशन नहीं लिख सकते, वो डाइवर्जेंट है, सोल्यूशन ही नहीं है उसका। तो ये बात गलत है, ऐसा नहीं है कि सिंगुलर पॉइंट आने का मतलब है कि आप सोल्यूशन नहीं लिख सकते। सिंगुलर पॉइंट के अंदर फिर एक नेक्स्ट फर्दर स्टेप है और ये वो थ्योरम है जिसको मैं एक्सप्लेन करना चाह रहा हूँ। और यहाँ पे ये वो लिखा हुआ है कि अगर सिंगुलर पॉइंट भी है तब भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं और हम इसको करेंगे। आज मेरा ख्याल है मैं सिर्फ़ ऑर्डिनरी पॉइंट को की क्वेश्चंस को सॉल्व करूँगा क्योंकि टाइम कम है। नेक्स्ट सेशन के अंदर हम इसको सिंगुलर पॉइंट्स को भी सॉल्व करके दिखाएँगे कि जी अगर अगर पीजी और क्यूजी फाइनाइट नहीं भी रहते और जी नॉट सिंगुलर पॉइंट हो जाता है तब भी आप ODE को सॉल्व कर सकते हो। उसके लिए आप एक स्टेप फर्दर जाओगे। तो यहाँ पे ये लिखा हुआ है कि even if an ODE is singular at a given point z equals z naught, अगर z naught पे अगर एक ODE सिंगुलर भी हो गई है it it may still possess a non singular finite solution at that point. फिर भी आप उसका एक फाइनाइट सॉल्यूशन निकाल सकते हो। उसके लिए करना क्या है? The necessary and sufficient condition, लाजमी उसकी जो कंडीशन है for such a solution to exist is that बजाय इसके कि आप पीजी और क्यूजी को चेक करो, आप इन दो फ़ंक्शंस को चेक करोगे। और ये आपने याद रखना है कि z माइनस जी नॉट को मल्टीप्लाई करें पीजी के साथ और उसके स्क्वायर को मल्टीप्लाई करें क्यूजी के साथ। अगर वो एनालिटिक हो जाते हैं, ये पूरी चीज़, यानी पीजी और क्यूजी इटसेल्फ एनालिटिक नहीं है, लेकिन z minus z naught multiply करके और z minus z naught square multiply करके अगर पीजी और क्यूजी का प्रोडक्ट जो है वो एनालिटिक हो जाता है तो फिर आप इसका सोल्यूशन निकाल पाओगे। लेकिन अगर वो भी एनालिटिक नहीं होता, यानी अगर आपने z माइनस जी नॉट को पीजी से मल्टीप्लाई किया और z minus z naught square को क्यूजी से मल्टीप्लाई किया और वो भी डाइवर्जेंट आ रहा है तो फिर इसको बोलते हैं कि ये एसेंशियल सिंगुलैरिटी है, इरेगुलर सिंगुलैरिटी है। ऐसी सिंगुलैरिटीज को डील करने के लिए फिर आपको एक स्टेप और आगे जाना पड़ता है। इसमें फिर आप कॉम्प्लेक्स वेरिएबल्स को इस्तेमाल करते हैं, कॉशी रीमान थ्योरम्स वगैरह इस्तेमाल करते हैं ऐसी differential इक्वेशंस को सॉल्व करने के लिए। और अगर फिर भी सॉल्व नहीं होती तो इसका मतलब है कि बस छोड़ दें इस इक्वेशन को, हम नहीं सॉल्व कर सकते, या फिर किसी और मेथड के ज़रिए आप इसको सॉल्व करें। बहरहाल तो कहने का मकसद ये है कि सिंगुलर पॉइंट की जो बहस है वो फिर हम नेक्स्ट सेशन के अंदर ज़्यादा डिटेल में करेंगे। आज मेरा जो मकसद है वो ऑर्डिनरी पॉइंट्स को सॉल्व करने का है, लेकिन उससे पहले ये समझना बहुत ज़रूरी होता है कि ऑर्डिनरी और सिंगुलर पॉइंट्स जो है वो कैसे फाइंड किए जाते हैं। तो यहाँ पे एक इक्वेशन दी गई है, मिसाल मिसाल है जिसमें हम ये पता लगाने की कोशिश करेंगे, और ये लेजेंडरी इक्वेशन है, वेरी फ़ेमस इक्वेशन। तो हम ये पता लगाने की कोशिश करेंगे कि इस इक्वेशन के अंदर ऑर्डिनरी और सिंगुलर पॉइंट्स हैं, अगर हैं तो वो कौन से हैं, कौन सा पॉइंट ऑर्डिनरी है, कौन सा पॉइंट सिंगुलर है, कैसे आप चेक करेंगे। तो ये उसकी एक मिसाल है।
यहाँ तक कोई सवाल है तो आप पूछ लें प्लीज, क्योंकि इस चीज को समझना बहुत जरूरी है, इसके बगैर आप आगे चल नहीं सकते Power Series Method में। आपको पहले ये देखना पड़ेगा, क्योंकि पावर सीरीज का मतलब ही ये है कि आपने टेलर एक्सपेंशन करनी है अपने सोल्यूशन की, वाई की। तो वो टेलर एक्सपेंशन हमेशा किसी पॉइंट के अराउंड होनी है। तो वो पॉइंट पहले आपने बताना है कि वो पॉइंट किस तरह का है, वो सिंगुलर है, नॉन सिंगुलर है, ऑर्डिनरी है, किस तरह का है। एनी क्वेश्चन सो फार? चलें, आप अगर सवाल नहीं है तो फिर आ, इसको चेक करते हैं। तो ये इक्वेशन सबसे पहले देखें, आप, आपको आ, जो, जो प्रॉब्लम है वो ये है कि find ordinary and singular points, ठीक है। तो ये सवाल किया जा रहा है कि ये इक्वेशन दी गई है, इसके ऑर्डिनरी और सिंगुलर पॉइंट्स निकालें, ठीक है, और फिर चेक करेंगे वो सिंगुलैरिटी जो है रेगुलर है या इरेगुलर है। ओके, सो सबसे पहले आपने क्या करना है, स्टेप वन क्या हुआ करेगा आपका, आपने इसको स्टैंडर्ड फॉर्म के अंदर लिखना है। तो स्टैंडर्ड फॉर्म, स्टैंडर्ड फॉर्म में हम किस इसको कह रहे हैं कि आप वन माइनस जी स्क्वायर से इसको डिवाइड कर दें, ठीक है। तो ये इस तरह की फॉर्म ले लेगी, फिर प्लस क्या आएगा, L into L plus one over one minus z square times y, ठीक है ना। तो अब ये स्टैंडर्ड फॉर्म के अंदर आ गई। अब आप इसको कंपेयर कर लें स्टैंडर्ड फॉर्म के साथ, तो plus P Z Y prime plus Q Z Y equals zero. तो इस स्टैंडर्ड फॉर्म के साथ कंपेयर करें तो आपको फौरन पता चलेगा कि जो पी जी है that is given by minus two z over one minus z square, और क्यू जी आपके पास क्या है, L into L plus one over one minus z square, ठीक है जी। अच्छा, अब हमने आ, मुझे अब हमने देखना है कि ऑर्डिनरी और सिंगुलर पॉइंट्स कौन से हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं जीरो से। सो लेट से मेरा जी जीरो हो गया है। अगर मैं जी को जीरो ले लूं तो पी जी क्या बनेगा, पी जी बन जाएगा ज़ीरो और क्यू जी क्या बनेगा? क्यू जी बन जाएगा L into L plus one ठीक है? बल्कि पी जी की बजाय इसको पी ज़ीरो लिख लेते हैं क्योंकि जी ज़ीरो ले लिया ना तो जरा नोटेशन ठीक रखें। तो इसका मतलब है कि ये दोनों इन्फिनिट नहीं हो रहे तो इसका मतलब है कि ये ऑर्डिनरी पॉइंट है। तो पी जी और क्यू जी दोनों एनालिटिक हैं, दोनों के डेरिवेटिव्स निकाले जा सकते हैं और दोनों जो है वो फाइनाइट वैल्यू रखते हैं। So z is equal to zero इस इक्वेशन का क्या है जी? ऑर्डिनरी पॉइंट है। अच्छा अब मैं लेता हूँ z को वन z को वन लें तो P1 क्या बनेगा? P1 क्या बनेगा? ऊपर आ जाएगा वन मल्टीप्लाई बाय माइनस टू और नीचे आ जाएगा वन माइनस वन का स्क्वायर क्या होगा? वन इन्फिनिटी गुड बिल्कुल। तो इसमें क्या आ जाएगा? पी जी इन्फिनिट आ जाएगा। तो पी जी को इन्फिनिट कह देते हैं। फिर क्यू जी को देखें जी क्यू जी क्या है? तो जी को जब मैं वन पुट करूँगा तो क्यू वन भी क्या आएगा? इन्फिनिट क्योंकि डिनोमिनेटर के अंदर ज़ीरो आ रहा है। तो जब डिनोमिनेटर में ज़ीरो हो और न्यूमरेटर फाइनाइट हो तो फिर उसको डाइवर्जेंट बोला जाता है। तो इसका मतलब z is equal to one जो है वो क्या है? सिंगुलर पॉइंट है। तो सिंगुलर पॉइंट भी हमने इसका निकाल लिया। अब चेक करना है कि ये जो सिंगुलर पॉइंट है, ये रेगुलर सिंगुलर है या इरेगुलर सिंगुलर है? तो उसके लिए क्या कंडीशन थी? याद करें, ऊपर मैंने भी बताया था आपको। इस नोट के अंदर यहाँ पे ये लिखी हुई है कंडीशन, ठीक है ना? तो ये ये कंडीशंस अब हमने इनको चेक करना है इन कंडीशंस को। तो जी नॉट इसमें हमारा वो पॉइंट है जिसको हम चेक कर रहे हैं, जो कि वन है। तो अब क्या करना है आपने इसको? Z minus one times P Z ठीक है? इसको चेक करना है। तो z minus one times P Z क्या आएगा? वन माइनस जी लिख लेते हैं, उससे जरा आसानी होगी। पी जी के अंदर डिनोमिनेटर में देखें आप वन माइनस जी स्क्वायर है ना तो उसको मैं दोबारा लिख लेता हूँ ताकि थोड़ी सी क्लियर पिक्चर नजर आए। तो पी जी की वैल्यू क्या है? Minus two z divided by अब वन माइनस जी स्क्वायर को लिख सकते हैं, one minus z into one plus z, ठीक है ना? वो मैंने ए माइनस बी और ए प्लस बी वाला फार्मूला लगा दिया, जिसकी वजह से क्या होगा कि one minus z one minus z से कैंसिल हो जाएगा and you will get minus two z over one plus z. Similarly आप one minus z square q z निकालो, तो वो क्या आएगा? One minus z square times q z की वैल्यू क्या है? L into L plus one over one minus z times one plus z ठीक है? तो उसमें क्या होगा कि अगेन एक वन माइनस जी कैंसिल हो जाएगा and you will get one minus z into L into L plus one और divided by one plus z अब जरा आप z को वन पुट करें सो वन माइनस जी बल्कि नहीं, ये वन पुट करके मेरे ख्याल आया था, ठीक है। तो जी नॉट को मैंने यहाँ पे किया है, ठीक है ना, जो मेरा वन था वो जी नॉट था। चलो जी नॉट कह लेते हैं इसको। ओके सो अब आप देख रहे हैं कि इन दोनों में ये इन्फिनिट नहीं हो रहा है जब मैं जी को वन ले रहा हूँ। तो जब आप जी को वन लेंगे तो डिनोमिनेटर में दोनों के टू आएगा ज़ीरो नहीं आएगा। तो इसका मतलब है कि ये फाइनाइट फाइनाइट है at z is equal to one तो इसका मतलब है कि z is equal to one singular point तो है, लेकिन ये रेगुलर सिंगुलर पॉइंट है, ठीक है? तो ये रेगुलर सिंगुलर पॉइंट है। यानी पी जी और क्यू जी तो इन्फिनिट हो रहे हैं, लेकिन ये वाली चीज़ जो है one minus z times P z और one minus z square times Q z ये जो है इन्फिनिट नहीं है फाइनाइट है। So this is regular singular point अच्छा एक और पॉइंट चेक करते हैं। Z को आप माइनस वन ले लें तो चेक करते हैं जी क्या है। Z को माइनस वन ले तो क्या आएगा? तो बता सकता है? पी जी और क्यू जी हमारे ये हैं। These are P Z and Q Z तो आप देखें डिनोमिनेटर में z का स्क्वायर है तो माइनस वन का स्क्वायर फिर क्या हो जाएगा? प्लस वन नहीं हो जाएगा। तो इसके ऊपर भी वही सारी लॉजिक लगेगी जो z is equal to one वाली है। तो यस P, इसके ऊपर भी क्या होगा? P minus sorry P minus one infinite हो जाएगा और Q minus one भी क्या होगा? इन्फिनिट हो जाएगा, क्योंकि डिनोमिनेटर में z square one minus z square है। तो इसका मतलब है कि ये भी क्या है? सिंगुलर है। अब चेक करना है कि ये रेगुलर सिंगुलर है तो ऊपर देखें आप। अब ऊपर अगर आप देखें इस वाली चीज़ को तो इसमें क्या आ रहा है? रिज़ल्ट आ रहा है डिनोमिनेटर में वन प्लस जी और दोनों में क्या आ रहा है? वन प्लस जी अब अगर मैं z को माइनस वन लूँगा तो one minus one one minus one आपको फिर ज़ीरो दे देगा। तो इसका मतलब है कि ये जो P z times one minus z है and P z times sorry Q z times one minus z square है, ये भी क्या आ रहे हैं? इन्फिनिटी आ रहे हैं। तो फाइनाइट नहीं आ रहे। तो ये क्या है? इरेगुलर सिंगुलर पॉइंट, जिसको बाज़ औक़ात एसेंशियल सिंगुलैरिटी भी कहते हैं। मतलब ये कि लाजमी लाजमी सिंगुलर है, हर हाल में सिंगुलर आ रहा है। ठीक है जी, तो ये थी डिस्कशन कुछ फाइनाइट पॉइंट्स की। अब ऐसा करते हैं, एक और केस लेते हैं इसी क्वेश्चन का। अब मैं ऐसा करता हूं कि z को प्लस या माइनस इन्फिनिटी लेके देखता हूं। तो मैं इसको मॉड के अंदर ले लेता हूं कि अगर मॉड z infinite हो रहा है, जिसका मतलब है कि अगर आप नेगेटिव से आएंगे तो ये नेगेटिव इन्फिनिटी देगा, अगर पॉजिटिव की तरफ से आएंगे तो पॉजिटिव इन्फिनिटी देगा। तो दोनों केसेस को इकट्ठा ही ट्रीट कर लेते हैं, z mod going to infinity. तो इसको चेक कर, करना हो तो क्या करते हैं, अगर आपने z को इन्फिनिट लिया है तो इसका एक ट्रिक है। वो ट्रिक ये है कि आप एक नया वेरिएबल डिफाइन करेंगे और लेट्स से वो नया वेरिएबल w है और उसको डिफाइन करेंगे एज वन ओवर z, ठीक है, या z mod चले कर लें, ठीक है, एंड चेक। और उसके बाद आप क्या करेंगे, अब इससे इससे क्या होगा कि जब z infinity को जाएगा तो w किधर को जाएगा, जीरो की तरफ जाएगा, क्योंकि वन ओवर इन्फिनिटी जो है वो आपको जीरो देगा। तो बजाय इसके कि हम z equal to tend to infinity को चेक करें, हम w tend to zero को चेक करेंगे कि कौन सा पॉइंट है, और w को फिर आप आखिर पे जाके दोबारा वन ओवर z कह दोगे और वहां से आप z goes to infinity की लिमिट निकाल सकते हो। सो ये एक सिर्फ ट्रिक है। W equal to one over z जो है, इससे अब आप, अब, अब आप निकालो वैल्यूज, ठीक है। मैं दोबारा लिखता हूँ, आपकी इक्वेशन क्या थी, y double prime minus two z one minus z square times y prime plus L into L plus one over one minus z square times y equal to zero, जिसमें हमने पी जी और क्यू जी कोएफिशिएंट्स निकाले थे, ठीक है ना। तो अब हम हमें सबसे पहले क्या चाहिए, हमें चाहिए dy by d z और हमें चाहिए d second derivative of y with respect to z। तो ये हमने यहाँ पुट करने हैं ना, क्योंकि हमने वेरिएबल चेंज करना है w। तो w में ले जाने के लिए आप इसको चेन रूल लगाओगे, d y d y by d w और d w by d z, और d w by d z आपको पता है वन ओवर z है, तो वन ओवर z का derivative minus one over z square होता है, तो ये आ जाएगा d y by d w। तो ये नई क्वेश्चन आ जाएगी। Similarly d square by d z square क्या होगा, d by d z of d y by d z। तो याद है पिछली दफा भी खिचड़ी हमने बनाई थी इस चीज की, तो अब आप फिर इसको खुद सॉल्व करेंगे, मैं नहीं करूंगा क्योंकि मुझे मुझसे फिर ये खिचड़ी बनेगी। लेकिन अभी तक आपको याद हो जाना चाहिए कि ये रूल कैसे लगाया जाता है और d y by d z तो आप आ, आप इसको कैसे करोगे? तो आप इसको लिखोगे d w by d z और d by d w of d y by d z तो d y by d z ऊपर दिया हुआ है, वो यहाँ पे आप पुट करें, उसका डेरिवेटिव लें विद रिस्पेक्ट टू डब्ल्यू और फिर d w by d z भी आपको पता है, उसका डेरिवेटिव है minus one over z square so this will be minus one over z square d by d w d y by d z थोड़ी सी मेहनत अब आप खुद कर लें और यहाँ पे आप सिंपल वैल्यू पुट करें d y by d z की and you can calculate the value तो इसकी जो वैल्यू आप कैलकुलेट करेंगे तो फाइनल जो आंसर आएगा मैं वो यहाँ पे लिखूँगा। वो आंसर कुछ इस तरह से आएगा। W square W square minus one d square y by d w square ठीक है? Plus two w cube d y by d w plus L into L plus one times y equals zero ठीक है ना? तो इस इक्वेशन को हमने इसमें ले लिया है। अब इसको स्टैंडर्ड फॉर्म के अंदर लिखना है तो कैसे लिखेंगे जी? वाई डबल प्राइम अब याद रहे वेरिएबल डब्ल्यू है प्लस क्या आएगा? Two omega cube over omega square omega square minus one तो डब्ल्यू है ओमेगा नहीं है। तो ये एक एक कैंसिल हो जाएगी वैल्यू और वाई प्राइम आ जाएगा प्लस क्या आएगा? L into L plus one divided by W square W square minus one times y is equal to zero. तो यहाँ से मुझे पता चल गया कि पी डब्ल्यू क्या है? Two W over W square minus one और क्यू डब्ल्यू क्या है? That is equal to L into L plus one over W square W square minus one. ठीक हो गया। अब हमने चेक क्या करना था? कौन सा पॉइंट था जिसको हमने चेक करना है? W equal to zero को राइट क्योंकि W is one over z, z is infinity, so W is zero. तो चेक करें जी, अब W को जीरो करें, क्या क्या नजर आ रहा है? P zero क्या बनेगा आपका? जीरो। और Q zero क्या बनेगा? अब आप देखिए डिनोमिनेटर के अंदर W स्क्वायर आ रहा है, जब आप जीरो पुट करेंगे तो वो W वन ओवर जीरो इसको डाइवर्ज कर देगा। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ कि W equal to zero is singular point, क्योंकि one of the functions is not analytic, तो इसको फिर हम कहेंगे कि ये सिंगुलर पॉइंट है।
तो अगर ये सिंगुलर पॉइंट है तो फिर चेक करना पड़ेगा कि ये रेगुलर सिंगुलर पॉइंट है या इरेगुलर सिंगुलर पॉइंट है। तो वो कैसे चेक करना है आपने? उसके चेक करने के लिए अब आप क्या करोगे? अगला स्टेप चेक करोगे। आप चेक करोगे डब्ल्यू पी डब्ल्यू तो डब्ल्यू पी डब्ल्यू क्या है जी? वो आएगा two W square over W square minus one. Similarly check करो डब्ल्यू स्क्वायर क्यू डब्ल्यू, ठीक है? तो डब्ल्यू स्क्वायर लगाओ तो वो क्या हो जाएगा? L into L plus one, W square नीचे से कैंसिल हो गया। अब आप चेक करो W is equal to zero पे इस चीज को, तो ये यहाँ पे आपको क्या दे रहा है? जब आप डब्ल्यू जीरो पुट करोगे तो क्या आएगा? ये चीज, सॉरी, ये चीज जो है ये क्या आएगी? फाइनाइट। सिमिलरली जब आप यहाँ पे डब्ल्यू जीरो पुट करोगे तो क्या आएगा? फाइनाइट, क्योंकि अब वो डब्ल्यू स्क्वायर जीरो होके माइनस वन देगा डिनोमिनेटर। तो इसका मतलब डब्ल्यू स्क्वायर क्यू डब्ल्यू जो है ये भी अब क्या हो गया है? फाइनाइट। तो दोनों फाइनाइट हो गए, तो इसका मतलब ये है कि आपका जो डब्ल्यू स्क्वायर है, डब्ल्यू इक्वल टू जीरो है, इज रेगुलर सिंगुलर पॉइंट। लेकिन डब्ल्यू इक्वल टू जीरो तो बेसिकली क्या है? Z tend to infinity, right? तो इसका मतलब z tend to infinity is what? Regular singular point. तो इस तरह से आप इंफिनिटी वाले जो पॉइंट्स हैं उनको भी आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो ये एक जो इक्वेशन थी इससे हमने तकरीबन सारे किस्म के जो पॉइंट्स हैं वो चेक कर लिए हैं, ठीक है। यहाँ तक ये बात समझ आ गई? मैं थोड़ा सा इसको रिवाइज करता हूँ ताकि आपको समझ आए कि अभी तक हमने क्या सीखा है। तो मैंने स्टार्ट किया था एनालिटिक फंक्शन से, और ये वाली बात सिर्फ यही है कि जी आपकी जो इक्वेशंस हैं इसको मैं ख़त्म कर देता हूँ यहाँ से, हमें नहीं ज़रूरत इसकी। तो सिर्फ हमारा जो कंसर्न है वो इसके साथ भी नहीं है, इसके साथ भी नहीं है, हमारा कंसर्न है इसके साथ। तो ये हमारी इक्वेशन होती है जिसको हमने चेक करना होता है। सेकंड ऑर्डर की मैं बात कर रहा हूँ, इजी केस है, लेकिन इसको एक्सटेंड किया जा सकता है आगे भी। तो सेकंड ऑर्डर को स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने के बाद आपके पास पी एक्स क्यू एक्स आते हैं। तो अगर पी एक्स और क्यू एक्स एनालिटिक फंक्शन है तो फिर इनको पावर सीरीज की फॉर्म में लिखा जा सकता है। और ये थ्योरम जो है टेलर सीरीज का, ये आपको बता रहा है कि किसी गिवन रेंज के अंदर अंदर, यानी यहाँ पर जो कन्वर्जेंस होगी वो लेस देन दैट होगी, ठीक है? बल्कि यहाँ पे मुझे लिखना चाहिए x minus x naught mod जो है वो उस रेडियस ऑफ़ कन्वर्जेंस के अंदर अंदर आपको एक कन्वर्जेंट सीरीज़ देती है। उसके बाहर आपको उसका बिहेवियर हो सकता है कन्वर्जेंट हो, हो सकता है ना हो हमें नहीं पता उसका। लेकिन एक खास रेडियस ऑफ़ कन्वर्जेंस के अंदर अंदर अगर वो एक एनालिटिक फ़ंक्शन डिफाइन हो जाता है तो फिर आप उसको पावर सीरीज़ के तौर पे लिख सकते हो। तो आमतौर पे ये कॉम्प्लेक्स पावर सीरीज़ है और इस में पीजी और क्यूजी जो है वो एनालिटिकल फ़ंक्शन होते हैं। हो सकता है कि वो एनालिटिक ना भी हो हो सकता है कि वो हो। Based on that different points जो हैं they are of an ODE they can be ordinary point या फिर सिंगुलर पॉइंट ऑर्डिनरी पॉइंट वो होता है कि जिसमें पीजी और क्यूजी आपके एनालिटिक रहते हैं और डाइवर्ज नहीं करते, उनकी फाइनाइट वैल्यू होती है। सिंगुलर पॉइंट के ऊपर क्या होता है कि पीजी और क्यूजी फाइनाइट नहीं रहते डाइवर्ज उनमें से दोनों या कोई एक डाइवर्ज करने लगता है। ऐसे केस के अंदर फिर अगर आपको चेक करना पड़ता है कि वो सिंगुलैरिटी जो है वो रेगुलर है या इरेगुलर है। अगर तो रेगुलर सिंगुलैरिटी है, फिर आप ODE का सोल्यूशन निकाल सकते हो। अगर इरेगुलर ODE है तो फिर उसका सोल्यूशन Power Series Method से नहीं निकल सकता, फिर आपको कॉम्प्लेक्स वेरिएबल्स करने पड़ते हैं, नई टेक्निक्स की तरफ़ जाना पड़ता है। ओके सो फिर हमने एक इक्वेशन ली जिसके अंदर हमने देखा कि कौन कौन से पॉइंट्स एग्जिस्ट करते हैं। सबसे पहले हमने इस इक्वेशन को रेगुलर फॉर्म के अंदर लिखना है, स्टैंडर्ड फॉर्म के अंदर लिखना है, पीजी क्यूजी पहचानने हैं, फिर डिफरेंट पॉइंट्स को हमने चेक करने लग जाना है। तो ज़्यादा मशहूर पॉइंट्स जो होते हैं वो यही होते हैं, ज़ीरो प्लस माइनस वन और इन्फिनिटी। तो हमने सबको चेक किया, हमने देखा कि ज़ीरो जो है वो ऑर्डिनरी पॉइंट है और वन जो है वो सिंगुलर पॉइंट है, लेकिन वो z minus z naught P z और z minus z naught square Q z को फाइनाइट करता है, तो लिहाजा वो एक रेगुलर सिंगुलर पॉइंट है। फिर हमने कहा कि जी z minus one जो है वो सिंगुलर पॉइंट है, लेकिन वो इन्फिनिटी को खत्म नहीं करता, पी जी और क्यू जी को मल्टीप्लाई करके इन कोएफिशिएंट से फिर भी वो इन्फिनिट रहता है, तो इसका मतलब ये इरेगुलर सिंगुलर पॉइंट है। फिर हमने देखा कि इसी इक्वेशन को इस्तेमाल करते हुए हम infinite z tend to infinity वाले जो केसेस हैं जिसमें लिमिट जो है वो इन्फिनिट की तरफ़ जा रही होती है, उन केसेस को भी आप चेक कर सकते हो। तो उसके लिए फिर मैंने उस इक्वेशन को दोबारा लिखा और नया वेरिएबल डिफाइन किया one over z such that कि जब z infinity को जाएगा तो w जो है वो ज़ीरो की तरफ़ जाएगा। तो हम w इक्वल टू ज़ीरो को चेक करने के लिए इस इक्वेशन को w वेरिएबल में ले जाएँगे। इसके लिए हम चेन रूल अप्लाई करेंगे dy by D z पे और d square y by d z square पे, ताकि हमारी इक्वेशन w में आ जाए और फिर हम w इक्वल टू ज़ीरो को चेक कर सकें। तो w इक्वल टू ज़ीरो को चेक करने के लिए मैंने पहले पी डब्ल्यू क्यू डब्ल्यू निकाला, फिर w ज़ीरो पुट किया, तो मैंने देखा कि w जो है वो क्यू जो है वो डब्ल्यू ज़ीरो पे इन्फिनिट हो रहा है तो इसका मतलब डब्ल्यू ज़ीरो जो है वो सिंगुलर पॉइंट है। फिर मैंने देखा कि अगर मैं इनको कोएफिशिएंट से मल्टीप्लाई करूँ डब्ल्यू पी डब्ल्यू और डब्ल्यू स्क्वायर क्यू डब्ल्यू तो फिर क्या होगा? फिर ये फाइनाइट वैल्यू देगा तो इसका मतलब ये होगा कि डब्ल्यू ज़ीरो जो है वो रेगुलर सिंगुलर पॉइंट है। लेकिन डब्ल्यू खुद तो कुछ नहीं था डब्ल्यू तो एक्चुअली वन ओवर जी था तो अगर डब्ल्यू ज़ीरो है तो वन ओवर जी का मतलब होगा कि जी इन्फिनिट होना चाहिए। तो लिहाजा z going to infinity is a regular singular point तो इस तरह से आप इसको चेक करते हैं सिंगुलर और रेगुलर पॉइंट्स को। तो यहाँ तक की डिस्कशन थी हमारी कि पॉइंट्स कैसे चेक करने हैं। अब मैं ऐसा करता हूँ कि आपके सामने एक मिसाल रखता हूँ आपकी किताब में से कि फिजिक्स के अंदर अक्सर आप बहुत सी ऐसी क्वेश्चंस को देखेंगे जो हम इस्तेमाल करते हैं तो उनके कुछ सॉल्यूशंस हमें जो है वो मालूम होने चाहिए। और ये मैं बेसिकली हॉब्सन की जो बुक है उसके अंदर से आपको ये चीज़ जो है वो निकाल के दे रहा हूँ। तो हॉब्सन की बुक के अंदर एक टेबल दिया हुआ है जिसमें उसने ये बताया है कि कौन कौन सी इक्वेशंस जो हैं वो पॉसिबल हैं और जो फिजिक्स में इस्तेमाल होती हैं और उनके कौन कौन से पॉइंट्स होते हैं। तो ये एक टेबल है जिसको अगर आप यहाँ पे देख सकते हो। तो इस टेबल के अंदर कुछ मशहूर इक्वेशंस लिखी हुई हैं। फ़र्स्ट इक्वेशन जो अभी हमने चेक की है वो लेजेंडर इक्वेशन है और आपने देखा कि इसके अंदर जो रेगुलर सिंगुलरिटीज हैं वो ये ये वाली है, माइनस वन वन और इन्फिनिटी। इसी तरह से ये एक इक्वेशन है, उसकी ये रेगुलर सिंगुलरिटीज हैं। बेसल इक्वेशन है जिसमें फिर बेसल फ़ंक्शन निकाले जाते हैं, ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती है इक्वेशन। तो उसमें रेगुलर सिंगुलरिटी जो है वो z is equal to zero पे है, लेकिन जो z is equal to infinity है वो उसकी एसेंशियल सिंगुलरिटी है, मतलब z is equal to infinity जो है वो बेसल फ़ंक्शन में आता ही आता है, सिंगुलर बना देता है इस इक्वेशन को। इसी तरह ये लैगुअर इक्वेशन है, सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेटर बड़ा मशहूर प्रॉब्लम है, हर जगह इस्तेमाल होता है। तो इसकी अभी हम एक मिसाल भी देखेंगे वैसे, तो उसमें भी आप देखेंगे कि जो एसेंशियल सिंगुलरिटी है वो z equal to infinity पे है, रेगुलर सिंगुलरिटी एग्जिस्ट नहीं करती। हर्माइट पॉलिनोमियल्स जो कि हार्मोनिक ऑसिलेटर को जब आप क्वांटम मैकेनिक्स में लिखते हैं वेव फ़ंक्शन को, तो वहाँ पे ये इस्तेमाल होती है। तो वो वहाँ पे ये वाली जो इक्वेशन इस तरह की इक्वेशन बनेगी और उसके अंदर भी फिर आप देखेंगे कौन सी रेगुलर है और कौन सी एसेंशियल सिंगुलरिटीज है वगैरह वगैरह। तो ये बस है इक्वेशंस, इनको आप चेक करें, ये आपका होमवर्क होगा। इसमें से पहली जो है वो हमने चेक कर ली है, बाकी जो नीचे वाली ये सारी वो आपने वेरीफाई करनी है, ठीक है। आपको अब इनको सॉल्व नहीं करना, क्योंकि अगर आप सॉल्व करेंगे तो वो बहुत लंबा मेथड है। तो मैं सिर्फ आपको ये कहूँगा कि आप कम अज कम इनकी सिंगुलरिटीज चेक कर लें कि इनके अंदर सिंगुलरिटीज हैं या नहीं हैं, कौन से पॉइंट्स ऑर्डिनरी हैं, कौन से रेगुलर सिंगुलर हैं और कौन से नॉन रेगुलर या फिर एसेंशियल सिंगुलर सिंगुलरिटीज हैं, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आपको थोड़ा सा इसमें।
चस्का लगाना हो कि जी इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, एक तो आपको यहाँ पे क्वांटम मैकेनिक्स नजर आएगी हर्माइट पॉलिनोमियल्स में, सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेटर में आपको क्लासिकल मोशन नजर आएगी, वाइब्रेशन ऑफ मॉलिक्यूल्स नजर आएगी, थर्मोडायनामिक्स नजर आएगी, सॉलिड स्टेट फिजिक्स नजर आएगी, सब में ये इस्तेमाल होता है। बेसल फंक्शन हाइड्रोजन एटम को जब आप सॉल्व करते हैं या आप स्कैटरिंग थ्योरी पढ़ते हैं, क्लासिकल स्कैटरिंग हो चाहे आपकी क्वांटम स्कैटरिंग हो, या फिर आप इलेक्ट्रोडायनामिक्स पढ़ते हैं तो उसमें जब आप मल्टीपोल एक्सपेंशन वगैरह को करते हैं तो वहाँ बेसल फंक्शन नजर आ जाते हैं। लप्लास इक्वेशन को सॉल्व करते हैं सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स में तो वहाँ बेसल फंक्शन नजर आ जाते हैं, वगैरह वगैरह। लेजेंडर पॉलिनोमियल, स्फेरिकल हार्मोनिक्स, ये तो क्वांटम मैकेनिक्स में जो थ्री डी प्रॉब्लम होते हैं उनमें ये बहुत ज्यादा इस्तेमाल होती हैं। इससे अगर आप आगे जाना चाहते हैं तो आपने शायद जो मतलब वो फैंसी वाली फिजिक्स जो है <laughs> जिसको जिसको पढ़ने का हर किसी को शौक होता है, तो ब्लैक होल की जो इक्वेशन जो आप निकालते हैं तो बेसिकली आप एक मीट्रिक लिखते हैं जो कि आइंस्टाइन की इक्वेशन होती है, और आइंस्टाइन इक्वेशन को जब आप सॉल्व करते हैं तो मीट्रिक निकलता है, तो उसके अंदर उस मीट्रिक को हम बोलते हैं Schwarzschild metric for a homogeneous and isotropic universe. तो श्वार्ज़चाइल्ड मीट्रिक के अंदर अगर आप जो है वो देखें तो वहां पे भी पहला काम आपने ये करना होता है कि आपने सिंगुलैरिटी निकालनी होती है उस इक्वेशन की। तो आप देखेंगे कि श्वार्ज़चाइल्ड मीट्रिक अगर कभी ब्लैक होल पे लेक्चर हुआ तो हम बताएंगे कि श्वार्ज़चाइल्ड की जो इक्वेशन बनेगी उसके अंदर एक रेगुलर सिंगुलैरिटी होती है और एक एसेंशियल सिंगुलैरिटी होती है। जो रेगुलर सिंगुलैरिटी होती है वो होराइजन के ऊपर एग्जिस्ट करती है, जिसको आप होराइजन, ब्लैक होल होराइजन कहते हैं। तो होराइजन की सिंगुलैरिटी रेगुलर होती है, इसलिए आप उसको कोऑर्डिनेट ट्रांसफॉर्मेशन करके रिमूव कर देते हैं। लेकिन एक उसके अंदर एसेंशियल सिंगुलैरिटी होती है जो कि zero, z is equal to zero पे बनती है। उस सिंगुलैरिटी को आप किसी भी कोऑर्डिनेट ट्रांसफॉर्मेशन से रिमूव नहीं कर पाते, तो इसी वजह से हम कहते हैं कि वो ब्लैक होल बन गया, क्योंकि उसके अंदर एक एसेंशियल सिंगुलैरिटी पाई जाती है। तो आप देखेंगे कि कहाँ कहाँ पे इस चीज की आपको जरूरत पड़ेगी चेक करने की कि अगर आपके पास इक्वेशन है तो आप उसकी सिंगुलैरिटीज निकालें, रेगुलर और एसेंशियल सिंगुलैरिटीज निकालें। तो ये सिर्फ आपके इंटरेस्ट के लिए मैंने बात की है, लेकिन आप इन इक्वेशंस को लाजमी चेक कीजिएगा। यहाँ तक कोई सवाल या कोई कमेंट अगर नहीं है तो फिर मैं आगे जो है वो पावर सीरीज सोल्यूशन अब एक्चुअली करना भी तो है ना, हमने एक दो सवाल भी करने हैं, हमने काफी टाइम लगा लिया है अभी इस पे। तो हम चलेंगे और आहिस्ता आहिस्ता इन सारे पॉइंट्स को डील करेंगे। ऑर्डिनरी पॉइंट्स को पहले डील करेंगे, फिर सिंगुलर पॉइंट्स को डील करेंगे और कुछ एग्जांपल्स भी जो है वो सॉल्व करेंगे। तो यहाँ तक कोई सवाल? तो अभी तक जो है वो हमने डिस्कशन कर ली कि पॉइंट्स कैसे निकालते हैं ऑर्डिनरी और सिंगुलर पॉइंट्स। तो अब हम नेक्स्ट सेक्शन की तरफ चलते हैं। इस सेक्शन में हम सिर्फ और सिर्फ ऑर्डिनरी पॉइंट की बात करेंगे कि हमारी जो ऑर्डिनरी, अगर हमारा पॉइंट ऑर्डिनरी है तो उसको आपने।
इक्वेशन को आप सॉल्व कैसे करना है। हमें पता है कि ऑर्डिनरी पॉइंट का मतलब ये होता है कि पीजी और क्यूजी एनालिटिक फ़ंक्शंस हैं। तो अब यहाँ पर अगला थ्योरम जो आ रहा है ना, वो ये है कि अगर किसी ODE में, यानी हमारी ODE क्या थी? Y double prime plus as a function of z ले लेते हैं अगेन मैं हॉब्सन की बुक को फॉलो कर रहा हूँ plus P z y prime और plus q z y equal to in general इसकी राइट हैंड साइड जो है वो कोई फ़ंक्शन हो सकती है, लेकिन आप देखेंगे कि ये बात हॉब्सन की किताब के अंदर शायद अलहदा से मेंशन नहीं है। लेकिन आप देखेंगे कि उसने जितनी भी मिसालें दी है ना आपको हॉब्सन की बुक में, उन सब में उसने राइट हैंड साइड को ज़ीरो लिया है। उसने वो वाली मिसालें नहीं ली जिनकी राइट हैंड साइड ज़ीरो नहीं होती। उसकी वजह उसकी वजह ये है कि आपको पता है जनरल फॉर्म के अंदर जब आप इस इक्वेशन को सॉल्व करते थे तो आप कहते थे इसका सोल्यूशन जो है वो y h plus y p की फॉर्म में होता है। जहाँ पे वाई एच आप किसको कहते थे? आप होमोजेनियस सॉल्यूशन को वाई एच कहते थे। यानी आप राइट हैंड साइड को ज़ीरो करके वाई एच सोल्यूशन निकालते थे। और वाई पी जो है वो उस फ़ंक्शन पे डिपेंड करता था जो राइट हैंड साइड पे आ रहा है। तो वाई पी निकालना निकालना जो है उसका मेथड हमने काफ़ी ज़्यादा सीखे थे। और मैंने आपको बताया था कि राइट हैंड साइड पे कुछ फैमिलियर फॉर्म होती हैं जिनके ज़रिए आप वाई पी निकाल सकते हैं। ये फ़ंक्शन जो है वो एक्सपोनेंशियल हो सकता है, मोस्टली एक्सपोनेंशियल होता है, ट्रिग्नोमेट्रिक हो सकता है। तो उसी फॉर्म के अंदर आप अपना ट्रायल फ़ंक्शन लेते हो और आप पर्टिकुलर इंटीग्रल जो है वो निकाल लेते हो। मसला आता है होमोजेनियस इक्वेशन को सॉल्व करने का। यानी टोटल सॉल्यूशन आप तभी लिख सकते हो अगर आपको होमोजेनियस सॉल्यूशन पता है। पर्टिकुलर सॉल्यूशन की टेक्निक्स तो हमने पढ़ ली थी कांस्टेंट कोएफिशिएंट में भी और वेरिएबल कोएफिशिएंट में भी, लेकिन होमोजेनियस सॉल्यूशन की कोई हमने टेक्निक नहीं पढ़ी थी। इसलिए Power Series Method को स्टडी करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, Power Series Method लगाना पड़ेगा। कभी कभार ऐसी होमोजेनियस इक्वेशन बन जाएगी कि जिसको आप डायरेक्टली सॉल्व नहीं कर पाओगे। इसलिए आप देखेंगे कि जो हॉब्सन की बुक है उसने सारी इक्वेशंस में राइट हैंड साइड को ज़ीरो लेके, यानी सिर्फ़ होमोजेनियस इक्वेशन सॉल्व करने का एक तरीका आपको सिखाया है कि अगर आपकी इक्वेशन होमोजेनियस हो तो वो कैसे सॉल्व की जाती है। तो जब होमोजेनियस सॉल्यूशन निकल आएगा तो फिर इसका मतलब ये नहीं है कि गेम खत्म हो गई, इसका मतलब एक सॉल्यूशन निकाल लिया आपने। फिर उसके बाद पर्टिकुलर सॉल्यूशन भी निकालना होता है। तो अगर राइट हैंड साइड के ऊपर कोई फ़ंक्शन मौजूद है तो फिर आप पर्टिकुलर सॉल्यूशन भी उसका निकालोगे और फिर दोनों को ऐड करने के बाद लीनियरली, चूँकि इंडिपेंडेंट सॉल्यूशन होने चाहिए ना दोनों, तो फिर आप टोटल सॉल्यूशन निकालोगे। तो ये बात ज़हन में रखनी है। इसलिए हम ऐसी मिसालें ही सॉल्व करेंगे इस सेशन में जिनकी राइट हैंड साइड ज़ीरो होगी और वो होमोजेनियस differential equations होंगी।
ठीक है जी। उसके बाद आ, आ, हम चलते हैं होमोजेनियस इक्वेशन की तरफ और हमारा जो सोल्यूशन है वो सिर्फ और सिर्फ ये होगा। अब ये जो हमारा सोल्यूशन है जो हम निकालना चाहते हैं y of z, वो y of z analytic function होगा अगर आपके PG और QZ भी एनालिटिक फंक्शन होंगे। So this is a theorem, ठीक है ना। तो ये थ्योरम है, इसमें ये लिखा भी हुआ है यहाँ पे कि अगर आपका z नॉट, अब z नॉट आमतौर पे जीरो ही लिया जाता है, यानी आमतौर पे जितनी भी हम मिसालें करेंगे ना ज्यादातर z नॉट को हम जीरो ही लेंगे, ठीक है। जब आप z नॉट को जीरो लेंगे तो फिर y of z minus z naught जो है वो क्या बन जाएगा, y of z ही बन जाएगा। तो इसलिए जो पावर सीरीज आपने z माइनस z नॉट पे लगानी थी वो अब आप सिंपल y of z पे लगा लेंगे, क्योंकि z नॉट हमने जीरो ले लिया। तो z नॉट जीरो एक सिंपल प्रॉब्लम है, ऑर्डिनरी पॉइंट है, लेकिन लाजमी नहीं है कि z नॉट जीरो हो। जैसा कि अभी आपने देखा भी है कि वन जो है वो भी ऑर्डिनरी पॉइंट हो सकता है। तो अगर वन ऑर्डिनरी पॉइंट है तो फिर आप इसको y z नहीं लिखोगे, फिर आप इसको यानी अगर z नॉट मेरा ऑर्डिनरी पॉइंट जो मेरा है वो वन है तो फिर मैं z माइनस वन लिखूंगा ना इसको, और फिर उस हिसाब से पावर सीरीज लिखूंगा। लेकिन अभी जो मिसाल हम करने जा रहे हैं उसमें हम z नॉट को क्या लेंगे, जीरो लेंगे, और वो फिर आपका y of z बन जाएगा। तो इंपॉर्टेंट जो चीज है ना वो ये है कि इक्वेशन का सोल्यूशन भी पावर सीरीज देगा अगर आपका PG और QZ क्या है, एनालिटिक है, ठीक है। तो this is the most important point. और ये पावर सीरीज जो है ये किसी खास रेंज तक कन्वर्ज करनी चाहिए, लाजमी नहीं है कि ये infinite n is equal to infinity पे भी कन्वर्ज करे। n is equal to infinity पे हो सकता है ये डाइवर्ज कर रही हो क्योंकि ये इन्फिनिट सीरीज है, लेकिन किसी खास रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस के अंदर अंदर इसको एक पावर, इस पावर सीरीज को कन्वर्ज करना चाहिए। दूसरे लफ्जों में हमारा जो y z है that will be represented as a convergent power series, convergent power series. तो ये हमारी टेक्निक हुआ करेगी। जब अब कभी हमारे पास ऑर्डिनरी पॉइंट आया ODE का, तो उस ऑर्डिनरी पॉइंट के ऊपर के अराउंड आप जो है एक कन्वर्जेंट पावर सीरीज लगाओगे using the, um, using what, Taylor series, जो कि पावर सीरीज बन जाती है किसी लिमिट में जाके। तो अभी पावर सीरीज क्या है, y of z equals, बल्कि इसको थोड़ा सा मैं यहाँ पे लिखता हूँ, पावर सीरीज यहाँ पे क्या बन रही है, y of z is equal to, अगर मैं इसको ओपन करूं तो ये बन रही है a naught z to the power zero one आ जाएगी, plus a one z plus a two z square plus a three z cube plus so on, plus इसके अंदर क्या टर्म आएगी, n minus one, sorry a n minus one Z to the power n minus one plus a n z to the power n plus a n plus one z to the power n plus one plus so on. तो ये हमारी सीरीज मैंने अब जरा खोल के लिखी है और इस और ये इन्फिनिटी तक जा रही है क्योंकि n goes from zero to infinity. तो ये पावर सीरीज है। तो ये हमारा सोल्यूशन हुआ करेगा, हम अज्यूम किया करेंगे या हमारा ट्रायल फंक्शन समझ लें कि ये हुआ करेगा, हम अज्यूम करेंगे कि ये हमारा सोल्यूशन है और इस सोल्यूशन से को फिर अब हम अपनी differential इक्वेशन जो गिवन होगी उसमें डालेंगे और उस differential इक्वेशन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे और उसके कुछ स्टेप्स होंगे जो फिर हम लास्ट पे समराइज करेंगे। ठीक है जी। तो z is equal to zero के ऊपर हम इसलिए कर रहे हैं कि वो सबसे आसान चॉइस है, अगर कोई और पॉइंट होगा तो वो फिर जाहिर है उसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा काम आ जाएगा। Okay, let's do this now. तो फर्ज करेंगे जी हमारे पास एक इक्वेशन है। सबसे पहले ये देखें कि ये हमारे पास इक्वेशन है, नजर आ रही है ना ये इक्वेशन। तो इस इक्वेशन को जी सॉल्व करना है आपने अराउंड ऑर्डिनरी पॉइंट, और वो ऑर्डिनरी पॉइंट क्या है, z not equal to zero. ठीक है, या इसको आप x equal to zero भी ले सकते हो। I don't know के हॉब्सन ने इसको क्या लिया है, बहरहाल z equal to zero पे ले लेते हैं। तो इसको हमने सॉल्व करना है। सबसे पहले ये देखें कि इसके अंदर पीजी और क्यूजी क्या है। पीजी क्या है जी, यहाँ पे पीजी है यहाँ पर जीरो और क्यूजी यहाँ पे क्या है, वन। तो जीरो और वन को सीरीज की फॉर्म में लिखा जा सकता है। चलें, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आया मेरे माइंड में, क्या ये जीरो और वन जो है ये सीरीज की फॉर्म में लिखे जा सकते हैं? क्या चले जीरो को मैं लिखना चाहता हूँ सीरीज की फॉर्म में, बताएं कैसे लिखूं। लिख सकता हूँ इसको एक पावर सीरीज के तौर पे, जीरो को। जीरो एक नंबर है ना, और अभी मैंने कहा है कि पी पी जी जीरो है, तो पी जी तो एक फंक्शन है, तो जीरो क्या होना चाहिए, एक एनालिटिक फंक्शन होना चाहिए। तो जीरो अगर एक एनालिटिक फंक्शन है तो फिर जीरो की पावर सीरीज बनाई जा सकती है। इसी तरह वन की पावर सीरीज भी बनाई जा सकती है। बताएं जरा, जीरो की और वन की पावर सीरीज क्या होती है? कन्वर्जेंट पावर सीरीज कैसे लिखते हैं पावर सीरीज को? ऊपर अभी आपने लिखा भी था। आप लिखेंगे summation n is equal to zero to infinity, यहाँ पे क्या आएगा, सिर्फ ए नॉट बचेगा। देख लें, सोचें जरा दोबारा। समथिंग पावर एन आएगा ना यहाँ पे, क्या आएगा समथिंग पावर एन? चलो ए एन भी लिख देता हूँ मैं, a n time something power n, तो ये समथिंग क्या आएगा यहाँ पे? बहुत बेसिक मैथ का टेस्ट है आपका, छोटी सी बातें हैं। जीरो की सीरीज बना रहे हैं तो क्या आएगा यहाँ पे, आप लोग जरा बताएं। बहुत सादा सा जवाब है इसका, कोई इतनी मुश्किल बात नहीं है। इसके अंदर इन्फिनिट टर्म्स आएंगी, तो कौन से ऐसे नंबर्स हैं जिनको इन्फिनिट टाइम्स में जमा करूं तो वो जीरो दे दे? लातादाद चीजें इकट्ठी करेंगे जीरो आ जाए, क्या होना चाहिए? It's a very tricky question है ना, बड़ा मुश्किल सवाल पूछ लिया सर ने। और यही बात वन के लिए भी आएगी फिर, बिल्कुल वैसे ही आप वन को भी लिखेंगे, n is equal to zero, a n times something power n. बिल्कुल ईमान, एक, एक ऑप्शन साइन की है, cos x plus sin x लिखें, लेकिन वो फिर एक लंबी चीज हो जाएगी। सो बेसिकली आप सिंपल इसको यूं भी लिख सकते हैं, जीरो और यहाँ पे सिंपल लिख दें वन। सो बेसिकली जीरो जो है वो इन्फिनिट जीरो का सम जो है वो आपको जीरो देता है, और वन जो है वो एक, अगर आप किसी टर्म के अंदर एन ना डालें तो फिर आपको वन देगा, क्योंकि समेशन इसके ऊपर अप्लाई नहीं होगा तो ये वन ही आ जाएगा। सो बेसिकली कहने का मकसद ये है कि zero and one are also series, ठीक है ना, तो उनको भी आप सीरीज के तौर पे, इन्फिनिट सीरीज के तौर पे लिख सकते हो। बहरहाल चलते हैं आगे। तो पीजी और क्यूजी हमारे अब क्या आ गए हैं, they are analytic functions around z naught is equal to zero. तो आपका z naught is equal to zero एक ऑर्डिनरी पॉइंट है, तो इसका मतलब है कि मैं क्या कर सकता हूँ, मेरा वाई ऑफ जी जो है वो भी क्या होगा, एनालिटिक होगा। So I can write it as n is equal to zero to infinity a n z to the power n, और जिसको मैंने ऊपर यहाँ पर जो है वो खोल के भी लिखा हुआ है टर्म बाय टर्म।
अब क्या करना है जी? अब आपने सेकंड डेरिवेटिव लेना है तो उससे पहले आप फ़र्स्ट डेरिवेटिव लें। फ़र्स्ट डेरिवेटिव लेंगे तो क्या आएगा? N is equal to zero to infinity a n और z to the power n का डेरिवेटिव क्या आ जाएगा? N z n minus one अब अगर आप गौर फरमाएँ तो अगर मैं पुट करूँ टर्म्स को तो क्या आएगा? N आ रहा है ना तो n को ज़ीरो पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा? ज़ीरो आ जाएगा। तो ये आएगा सॉरी तो ये आएगा zero plus n is equal to one to infinity a one z to the power not a n a n और n z to the power n minus one. तो ज़ीरो लिखे ना लिखे इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो इसका मतलब है कि जब फ़र्स्ट डेरिवेटिव लेंगे तो आपकी सीरीज़ ज़ीरो से नहीं बल्कि वन से स्टार्ट होगी। ठीक है? फिर उसके बाद सेकंड डेरिवेटिव लेते हैं जी। सेकंड डेरिवेटिव क्या आएगा? तो सेकंड डेरिवेटिव के अंदर <clears throat> आप फ़र्स्ट डेरिवेटिव का डेरिवेटिव भी ले सकते हो या आप डायरेक्ट सेकंड डेरिवेटिव भी ले सकते हो। तो क्या आएगा जी? हाँ N equal to z to the power n का सेकंड डेरिवेटिव क्या होगा? Z to the power n का सेकंड डेरिवेटिव तो पहली दफ़ा जब आप लेंगे d by D z तो क्या आएगा? N z n minus one और जब आप सेकंड दफ़ा डेरिवेटिव लेते हो तो फिर क्या आएगा? D by d z of तो एन तो नंबर है एन बाहर आ जाएगा और आपके पास आ जाएगा n minus one z n minus two तो ये वाली चीज़ आएगी तो वो मैं यहाँ पे अब लगा रहा हूँ। वन टू इन्फिनिटी का मतलब क्या होगा कि मैं यहाँ से यहाँ पे आ रहा हूँ ना तो इसका डेरिवेटिव मैं दोबारा ले रहा हूँ। तो क्या आएगा आपके पास? N is equal to one to infinity a n n n minus one z n minus two right लेकिन अगर अब आप अगर गौर करें तो जो फ़र्स्ट टर्म है n is equal to one वो आप यहाँ पे पुट करेंगे तो वन माइनस वन आपको फिर क्या दे देगा? ज़ीरो और प्लस आ जाएगा n is equal to two और टू वाली टर्म्स थ्री वाली टर्म्स इन सब टर्म्स को मैं इकट्ठा करके लिख रहा हूँ z n minus two इसको मैं रिमूव कर देता हूँ, क्योंकि इसकी अब हमें ज़रूरत नहीं है। तो ये मेरे पास डेरिवेटिव्स आ गए। और अब आप मैं ये ज़ीरो भी खत्म कर देता हूँ, क्योंकि ज़ीरो किसी चीज़ में ऐड करें तो उससे उस चीज़ पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो y आ गया y prime आ गया y double prime आ गया। उससे पहले मैं एक और काम करता हूँ मैं यहाँ पे चेंज ऑफ़ वेरिएबल कर देता हूँ। क्यों करता हूँ? वो इसलिए करना है कि जब आप इन इक्वेशंस को पुट करेंगे तो आप देखेंगे कि y का जो कोएफिशिएंट है और y double prime का जो कोएफिशिएंट है वो डिफरेंट है। Y पावर सॉरी y की पावर y में z की पावर n आ रही है और y double prime में z की पावर n minus two आ रही है।
चले मैं ऐसा करता हूँ, पहले इसको कर लेता हूँ, बाद में बाद में इस पॉइंट पे आता हूँ क्योंकि ये पॉइंट अभी हो सकता है कंफ्यूज करे। तो इस y double prime को y में जमा करके इक्वल टू ज़ीरो यानी उस इक्वेशन में मैं प्लग कर रहा हूँ plug in our equation this is our equation तो y double prime क्या आ जाएगा? N is equal to two to infinity a n n minus one z to the power n minus two plus n one to uh, no zero to infinity और a n z to the power n equal to zero. अब अगर आप गौर फरमाएँ तो इसके अंदर क्या है? दोनों टर्म्स मुख्तलिफ़ सी नज़र आ रही हैं। पहली बात तो ये नोट करें कि यहाँ समेशन टू से शुरू हो रहा है और यहाँ समेशन जो है वो ज़ीरो से शुरू हो रहा है। तो मैं इनको इस तरह से कंपेयर नहीं कर सकता इनके कोएफिशिएंट्स को। इसी तरह से यहाँ पे z की पावर n minus two है और यहाँ पे z की पावर n है। तो मैं ये करना चाहता हूँ कि हर चीज़ की पावर सेम हो जाए या समेशन सेम हो जाए। तो ऐसा करते हैं कि समेशन को सेम कर लेते हैं। कैसे? अगर मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे z की पावर n आ जाए तो कैसे कैसे आएगी वो? Z की पावर n कैसे आएगी? तो मैं ऐसा करता हूँ कि m को पुट कर लेता हूँ n minus two ठीक है? तो क्या आएगा कि n आपका बन जाएगा m plus two. तो इसका मतलब है कि मैं समेशन n की बजाय समेशन m पे ले सकता हूँ, लेकिन फिर मेरा n जो है वो m plus two में चला जाएगा। मतलब ये कि मुझे अपने n को जो गिवन वेरिएबल है उसमें प्लस टू करना पड़ेगा, रिप्लेस करना पड़ेगा टू प्लस समथिंग से। तो इस चीज को करने के लिए मैं बजाय से कि नए वेरिएबल में जाऊँ, जो कि आप जा सकते हैं, आप m पे भी समेशन ले सकते हैं। चले m पे ही समेशन ले लेते हैं। तो ऐसा करते हैं कि इसको मैं लिखता हूं अब। अब क्या होगा कि जब n to होगा, इधर देखें, जब n to होगा, जब n to होगा तो m क्या होगा? जीरो। तो इसका मतलब है कि ये समेशन अब किससे जीरो जीरो से शुरू होगा और जीरो टू इन्फिनिटी जाएगा। इसी तरह a n को मैं अब क्या लिखूंगा? M plus two, ठीक है ना, यहाँ पे ये लिखा हुआ है m plus two. और n को फिर क्या लिखेंगे? M m plus two. N minus one को क्या लिखेंगे? M plus one, क्योंकि एक माइनस करना है ना उसमें से। और z की पावर क्या आ जाएगी? M plus यहाँ पे क्या होगा? N is equal to zero to infinity जा रहा है ना, तो अब n जो है वो एक इंटीजर है, तो यहाँ पे चेंज करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे आप सिंपल उसको दोबारा m is equal to infinity, यानी यहाँ पे जो चेंज करना है वो n को m लिखना है, मतलब सिर्फ सेम इंटीजर रहने देना है, उसको चेंज नहीं करना आपने। और यहाँ पे क्या आना है? A m, और यहाँ पे सिर्फ मैंने नाम चेंज किया इंटीजर का और कुछ नहीं किया।
अब आप देखेंगे समेशन और जी एम समेशन और जी एम ये एक जैसे हो गए। तो अब मैं कुछ चीजें जो है वो कॉमन ले सकता हूँ। तो बेसिकली ये एक ही समेशन में लिख सकता हूँ इसको, और ब्रैकेट के अंदर आ जाएगा A M plus two, M plus two, M plus one, और जी एम को भी मैं कॉमन ले लूंगा, plus A M times Z M equal to zero. तो ये मैंने अब ये टर्म लिख ली है। ठीक है, यहां तक कोई सवाल है तो मुझे पूछ लें। क्लियर है ये बात? तो सिर्फ फर्स्ट टर्म को मैंने चेंज किया क्योंकि उस वो आ, उसको मैंने कंपेयर करना था दूसरी टर्म के साथ। दूसरे लफ्जों में मैंने फर्स्ट टर्म में एन को एन प्लस टू से रिप्लेस कर दिया, तो उससे कोएफिशिएंट सेम हो गए हैं। सिदरा, आपका सवाल नहीं मुझे समझ आया, किसमें दो टर्म कम थी? वो दो टर्म जीरो है ना पहले वाली, इस वजह से। मतलब ये कि यहां पर जो n is equal to two से शुरू हो रहा है ना, अगर मैं इसको n is equal to zero से शुरू करना चाहूं तो टर्म्स तो मैं लिखूंगा, लेकिन मुझे पता है कि जीरो और वन वाली टर्म जीरो हो जाती है, इस वजह से ये टू से शुरू हो रही थी। लेकिन मैं चाहता हूं कि ये जीरो से शुरू हो तो मुझे फिर कोएफिशिएंट चेंज करने पड़ेंगे, एन को चेंज, पावर्स को चेंज करना पड़ेगा। ये सिर्फ एक चेंज ऑफ वेरिएबल है कि मैंने वेरिएबल चेंज करके इसको इस तरह से लिख लिया है। अगर आप इसको ओपन करके लिखेंगे तो ज्यादा क्लियर हो जाएंगी चीजें। बहरहाल, तो अब आप देखेंगे यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ। अब अब यहाँ पे आप टर्म बाय टर्म लिख सकते हैं। पहली टर्म आएगी m is equal to zero से, फिर दूसरी टर्म आएगी m is equal to one से, तीसरी टर्म आएगी। तो अगर ये इक्वेशन जो है left hand side equal to zero है तो वो एक ही तरह हो सकती है। जैसे मैंने ऊपर बताया भी था कि जब जीरो आपका आ रहा होता है लेफ्ट साइड पे तो इसका मतलब ये होता है कि राइट साइड पे सारी टर्म्स जो है वो क्या है, जीरो हैं, और इन्फिनिट जीरोस का सम जो है वो जीरो आएगा। ठीक है, अप टू अ सम, नहीं मुझे दोबारा ये स्टेटमेंट कहनी चाहिए। जीरो की जो इन्फिनिट सीरीज है वो आपको जीरो देगी up to a certain point of convergence, जो कि रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस के अंदर अंदर होगा। अगेन रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस से बाहर निकलेंगे तो फिर डिस्कशन और हो जाएगी। तो किसी खास रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस के अंदर अंदर हर टर्म जो है वो जीरो होगी तो ही उन सब का सम जो है वो जीरो होगा। ठीक है, तो इसका मतलब है कि each term up to radius of convergence is zero on left hand side, ठीक है? राइट हैंड साइड पे तो है ही जीरो, तो लेफ्ट हैंड साइड पे भी ये होनी चाहिए। तो वो जो है आपको क्या देगा, कोएफिशिएंट्स जो है वो आपको देंगे m plus two, m plus one plus a m equal to zero. Sorry, इसको मैं थोड़ा सा रीअरेंज करके लिखता हूँ। तो मैं लिख सकता हूँ a m plus two is equal to minus a m over m plus one और एम प्लस टू। ये जो मैंने रिलेशन निकाला है, इस रिलेशन को बोलते हैं recurrence relation. Recurrence relation, recurrence का लफ्जी मतलब होता है तकरार। तो यहाँ पे कुछ चीजों की तकरार होगी, बार बार वो रिपीट होंगी और वो अब हमने देखनी है कि कौन सी होंगी। तो रेकरेंस रिलेशन निकालना जो है ये हमारा मेन स्टेप होता है Power Series Method में। एक दफा आपके पास रिकरेंस रिलेशन आ जाए तो फिर आप उसको इस्तेमाल करके डिफरेंट कोएफिशिएंट्स निकालते जाते हो और वो सारे कोएफिशिएंट्स फिर आपने अपने वाई में पुट करने हैं और वाई में पुट करके आप सोल्यूशन बना लोगे। हमारा सोल्यूशन जो था वो जो हमने यहाँ पे लिखा था, दिस वाज आवर सोल्यूशन, ठीक है। तो इसमें आपको ए एन कोएफिशिएंट्स चाहिए, तो वो सारे कोएफिशिएंट्स जो हैं वो आप यहाँ से निकाल सकते हो, ठीक है। तो इसको कंक्लूड करते हैं अभी, बस डिफरेंट टर्म्स लिख के देखते हैं। So N M is equal to zero लिख के पहले रेकरेंस रिलेशन से अब हम निकालेंगे। ए एम, एम को जीरो पुट करें तो क्या आएगा, a two equals minus a naught by two, ठीक है ना। इसी तरह एम को वन पुट करें तो क्या आएगा, अ, बल्कि ऐसा करते हैं मैं इवन और ऑड अलग अलग कर लेता हूँ। एम को टू पुट करें तो क्या आएगा, a four, that will be equal to minus a two over what, two one, uh, two plus one is three, three multiply by four is twelve. Similarly m को फोर लिखें तो वो क्या आएगा, a six and that will be equal to minus a four, और नीचे क्या आ जाएगा, five into six, so six into five आ जाएगा थर्टी।
एंड सो ऑन इसी तरह मैं, ठीक है ना, इसमें वो चलते जाना है आपने, चलते जाना है। एम को वन ले लें तो एम को वन लें तो क्या आएगा? A one A three is equal to minus A one divided by क्या आएगा? सिक्स एम को थ्री लें तो क्या आएगा? Three plus two five minus A three divided by three plus one is four और three plus two is five five twenty यहाँ ट्वेंटी आ जाएगा। एंड सो ऑन बस अब आप चलते जाए, ठीक है? तो इस तरह से अब आप डिफरेंट अब आप देखेंगे क्या हो रहा है कि अगर आपको ए नॉट पता हो फ़र्स्ट टर्म के अंदर, यहाँ पर अगर आपको ए नॉट पता हो तो आप ए टू निकाल सकते हो। अगर आपको ए टू पता है तो आप ए फोर निकाल तो वो ए टू यहाँ पुट करो ए फोर निकल आएगा। ए फोर यहाँ पुट करो ए सिक्स निकल आएगा। ए सिक्स को फिर अगली टर्म में पुट करो ए एट निकल आएगा। इसी तरह यहाँ पर अगर मुझे ए वन पता हो जिस तरह यहाँ पे मुझे ए नॉट पता तो ए वन अगर मुझे कोई बता दे तो मैं ए वन से ए थ्री निकाल लूँगा। ए थ्री को मैं यहाँ पुट करूँ तो ए फाइव निकल आएगा। इसी तरह ए फाइव को अगले टर्म में पुट करें ए सेवन निकल आएगा। तो सारी ऑड टर्म्स जो हैं, ये सारे ऑड टर्म्स थी। सारी ऑड टर्म्स जो हैं, वो डिपेंड कर रही हैं ए वन के ऊपर। और सारी इवन टर्म्स जो हैं कोएफिशिएंट्स की, वो डिपेंड कर रही हैं ए नॉट के ऊपर। तो इसका मतलब ए नॉट जो है, वो सारी इवन टर्म्स निकालेगा और ए वन जो है, वो सारी ऑड टर्म्स निकालेगा। तो अगर मैं रैंडमली ए नॉट और ए वन पिक कर लूँ तो मैं इस इक्वेशन को सॉल्व कर सकता हूँ। तो ये अब आपने रैंडमली खुद पिक करना होता है और उससे आप फिर सोल्यूशन जो है वो निकाल सकते हो। और सोल्यूशन भी निकाल सकते हो इवन सोल्यूशन भी निकाल सकते हो और आप पावर सीरीज़ देख सकते हो कि कौन सी बनती है। तो मिसाल के तौर पे जैसे कि किताब ने दी है, अगर मैं पिक कर लूँ, ये मैंने खुद पिक करना है। ए नॉट को वन पिक कर लें और ए वन को ज़ीरो पिक कर लें। तो जब आप पिक करेंगे तो इसके अंदर वैल्यूज़ पुट करें ए वन की और ए ए थ्री की। अब क्या होगा? क्लियरली क्योंकि ए वन को मैंने ज़ीरो कर दिया है तो और टर्म्स जितनी भी होंगी वो ज़ीरो हो जाएँगी और सिर्फ़ इवन टर्म्स बचेंगी। तो ये जो आपका सोल्यूशन आएगा वाई ऑफ़ जी वो बन जाएगा क्या? पहले टर्म आएगी वन दूसरी टर्म क्या आएगी? वन वन ओवर टू ठीक है? Minus one over two times क्या आएगा? A minus one over two times चलिए पहले मैं ऐसा करता हूँ सीरीज़ लिख लेता हूँ ताकि वाजे हो जाए कि मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे। पहली टर्म होती है ए नॉट दूसरी होती है ए वन जी तीसरी होती है ए टू जी स्क्वायर फिर a three z cube and so on ठीक है ना? ये पावर सीरीज़ थी। तो अब मैं कह रहा हूँ कि ए नॉट वन है ए वन ज़ीरो है, फिर अगली टर्म है ए टू तो ए टू आप देखें यहाँ से क्या आएगी? ए नॉट को वन पुट करें तो माइनस वन बाय टू तो minus one by two z square plus a three zero है, लेकिन ए फोर ज़ीरो नहीं है, क्योंकि वो है minus one by twelve a two तो minus one by twelve a two a two अभी हमारे पास हमने निकाला था, क्या था? Minus one by two times क्या आएगा? Z to the power four plus so on तो इसको अगर अब मैं दोबारा लिखूं तो मैं यूँ लिख सकता हूँ z square over two two factorial लिख सकते हैं, क्योंकि टू फैक्टोरियल का मतलब होता है टू डॉट वन फिर यहाँ पे देखें, ये ट्वेंटी फोर बन रहा है। तो अगर मैं इसको इस तरह लिख लूँ z four over four factorial तो फोर फैक्टोरियल ट्वेंटी फोर ही होता है ना? प्लस सो ऑन एंड तो आप मुझे जरा बताएँ, ये कौन सी टर्म बन रही है? अगली टर्म वैसे नेगेटिव आएगी, ये मैं आपको बता सकता हूँ। अगली टर्म होगी z six over six factorial plus so one तो ये हमारा सोल्यूशन आ गया जी वाई वन जी चले कह लें इसको। एक सोल्यूशन हमने निकाल लिया होमोजेनियस इक्वेशन के दो सोल्यूशन होते हैं ना तो एक ये निकल आया। और ये बड़ी मशहूर सीरीज़ है, अगर आप गौर करें तो इसके अंदर जी की इवन पावर्स आ रही हैं फैक्टोरियल आ रहा है और अल्टरनेटिंग सीरीज़ है। तो इसका मतलब है कि ये कौन सी सीरीज़ है? ये साइन सॉरी कॉज की सीरीज़ है। ये कॉज जी लिखा हुआ है। तो कॉज जी की अगर आप सीरीज़ एक्सपेंशन करें तो वो यही बनती है जो यहाँ पे मैंने लिखी हुई है। उसके बाद दूसरा सोल्यूशन निकालना है तो अब अब एक और चॉइस लेते हैं। अब ऐसा करते हैं कि हम ए नॉट को ज़ीरो ले लेते हैं और ए वन को जो है वो वन ले लेते हैं। दोबारा वही प्रोसेस करें तो जो नया सोल्यूशन आएगा, आप आप गौर फरमाएँगे तो वो कुछ इस तरह से आएगा, क्योंकि पहले टर्म ज़ीरो है तो अगली टर्म जी आ जाएगी। तो अब मैं इसका डायरेक्ट सोल्यूशन लिख रहा हूँ, आप चेक कर लें इसको। ये भी अल्टरनेटिंग सीरीज़ होगी, लेकिन इसके अंदर क्या होगी ऑड पावर्स आएँगी। तो ऑड पावर्स अल्टरनेटिंग सीरीज़ के साथ आ रही हूँ तो ये बेसिकली साइन जी या साइन एक्स अगर एक्स में वेरिएबल है तो उसकी एक्सपेंशन होती है। तो इस तरह से आपने अपना y1 और y2 निकाल लिया। अब जनरल सोल्यूशन आपका इक्वेशन का क्या होता है? जनरल सोल्यूशन चूँकि ये एक लीनियर ODE है ना, आपकी इक्वेशन क्या थी जिस सवाल को हम हल कर रहे हैं वो क्या था? वो ये वाला था। तो इस सवाल को हल करते वक्त हमने कहा था कि ये क्या है? लीनियर ODE है। तो लीनियर ODE का मतलब ये होता है कि इसके जो दो सोल्यूशन होंगे, उनको आप इस तरह से लिख सकते हैं। लीनियरली इंडिपेंडेंट सोल्यूशन होने चाहिए। Y and Y two Y one and Y two जो है वो क्या होने चाहिए? लीनियरली इंडिपेंडेंट सोल्यूशन होनी चाहिए। ये डेफिनेशन होती है लीनियरिटी की।
लीनियरली इंडिपेंडेंट तो हमें पता है कि जो कॉज और साइन होता है, ये लीनियरली इंडिपेंडेंट होते हैं। एक में इवन पावर आ रही है, दूसरे में ऑड आ रही है। तो ये दोनों इंडिपेंडेंट है एक दूसरे से। तो इसका मतलब मेरा जनरल सोल्यूशन जो आया, वो क्या आया? C one cos z plus C two sine z मेरा ख्याल है ये बहुत मज़ेदार नतीजा है। अगर मैं ये सारी कोशिश ना भी करूँ तो मुझे ये नतीजा पहले ही पता था। क्यों पता था? क्योंकि ये जो इक्वेशन मैंने लिखी हुई है, जिसको हम सॉल्व कर रहे हैं, ये हार्मोनिक ऑसिलेटर नहीं है। बड़ी मशहूर इक्वेशन है ये। और इसके अंदर जो कोएफिशिएंट है वो कांस्टेंट है। तो बेसिकली मैं इसको अनडिटरमिन्ड कोएफिशिएंट लगा के भी सॉल्व कर सकता था। और मुझे पता है कि इसका सोल्यूशन जो है वो ऑसिलेशन होता है, क्योंकि ये basically y double prime equal to minus y Hooke's law लिखा हुआ है। और हुक्स लॉ का जो सोल्यूशन होता है वो ऑसिलेशन होती है। और साइन जी और कॉस जी जो है, उनके प्लॉट क्या होते हैं? अगर आप कॉस जी का प्लॉट करें अगेंस्ट जी एक्सेस तो क्या आता है? वो आपका प्लॉट इस तरह से आता है, ज़ीरो से शुरू कर रहा हूँ। या अगर आप साइन जी का प्लॉट बनाएँ तो क्या आता है? साइन जी को अगर आप ज़ीरो से शुरू करें तो वो इस तरह से आता है। तो मुझे पहले ही पता था कि ये ऑसिलेशन सोल्यूशन बनता है। ठीक है? लेकिन इस सोल्यूशन को हमने निकाला कैसे है? अब आप आप इस चीज़ को अप्रिशिएट करें कि हमें, हम कहाँ से चले थे और हम कहाँ पावर सीरीज़ में आके दोबारा उसी सोल्यूशन को निकाल रहे हैं जिसको हमने अजीबो गरीब चीज़ें लगा के हल किया था। मसला सिर्फ़ ये था कि ये वाला मेथड आसान आपको इसलिए लग रहा है कि अभी तक मैंने कांस्टेंट कोएफिशिएंट की एक इक्वेशन सॉल्व की है। और आपका जो रेकरेंस रिलेशन था वो बड़ा खूबसूरत सा बना हुआ था, ये जो रेड बॉक्स के अंदर है। वो खूबसूरत सा एक रिलेशन था जिसमें एम प्लस टू की जो टर्म है वो ए एम की फॉर्म में लिखी हुई थी। आप बस वैल्यू पुट करके सब कुछ निकालते जा रहे थे। लेकिन यकीन मानिए कि अगर आपकी इक्वेशन में थोड़ा सा भी चेंज कर दूँ, मिसाल के तौर पर अगर इसी इक्वेशन को मैं यूँ लिख दूँ जी x y is equal to zero फिर आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको थोड़ा सा अंदाज़ा होगा कि ये <laughs> मेथड कितना पावरफुल है। इसको अगर आप अब ये देखें कि जो कोएफिशिएंट अब आपका है ये वाला, अब ये कांस्टेंट नहीं रहा, अब ये वेरिएबल कोएफिशिएंट बन गया है। सिर्फ़ मैंने थोड़ी सी चेंज की है। तो ये जो वेरिएबल कोएफिशिएंट है, इसके लिए अब आपको वो होमोजेनियस सॉल्यूशन वाली जो टेक्निक्स हमने पढ़ी थी, वो लगानी पड़ेगी यहाँ पे। और आप देखेंगे कि वो अच्छा खासा काम हो जाएगा। जैसे जैसे आप कॉम्प्लेक्सिटी की तरफ़ जाते जाएँगे। और अभी हम second order की बात कर रहे हैं, थर्ड और फोर्थ ऑर्डर पे जाएँगे तो वो तो फिर और ज़्यादा। तो Power Series Method की जो पावर है वो आपको नज़र आ रही है कि किस तरह से आप अपने उन तमाम प्रॉब्लम्स को जो कोएफिशिएंट, कांस्टेंट कोएफिशिएंट के थे या वेरिएबल कोएफिशिएंट के थे या वो वेरिएशन ऑफ पैरामीटर से आप सॉल्व करते थे, आप अनडिटरमिन्ड कोएफिशिएंट से सॉल्व करते थे, वो सारे मेथड भी इसके अंदर सॉल्व हो जाते हैं, लेकिन प्लस इसके अंदर अब एक्स्ट्रा चीज ये आ गई है कि आप इसको कॉम्प्लेक्स एनालिसिस में भी ले लेके जा सकते हैं। तो ये कॉम्प्लेक्स प्लेन के अंदर भी आप पावर सीरीज को अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि आपके जो कोएफिशिएंट्स हैं पी एक्स और क्यू एक्स या पी जी और Q Z, they are basically they are analytic functions. Analytic functions होने की वजह से आपका जो वेरिएबल है लाजमी नहीं है कि वो रियल हो, वो कॉम्प्लेक्स वेरिएबल भी हो सकता है, और कॉम्प्लेक्स वेरिएबल में भी आप इसी Power Series Method को जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। कम अज कम रेगुलर सिंगल सिंगुलर पॉइंट और ऑर्डिनरी पॉइंट के अंदर आप इसको बासानी हल कर सकते हैं। तो आपने देखा कि ये कितनी बड़ी जो है वो एक जंप लग गई है कि हम रियल एनालिसिस से हमने स्टार्ट किया था और हम कॉम्प्लेक्स एनालिसिस भी साथ ही साथ इसके करते जा रहे हैं और पावर सीरीज की शक्ल में इक्वेशन को हल करते जा रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि यहाँ तक काफ़ी है। मैंने अभी एक और एग्जांपल वैसे करनी थी जस्ट आपको ये दिखाने के लिए कि जो रेकरेंस रिलेशन होता है ना वो हमेशा इतना आसान और सीधा नहीं होता जैसा कि अभी हमने देखा है। तो उसके लिए हॉब्सन में ही वो एग्जाम्पल है। तो मैं ऐसा करता हूँ कि सिर्फ आपको उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं, पूरा नहीं मैं उसको सॉल्व करूंगा, पूरा आप जो है वो सॉल्व करेंगे खुद, ठीक है। वन सेकेंड, ये मैंने क्या किया है जी, तो ये एक इक्वेशन है मेरे सामने, ठीक है। तो इस इक्वेशन को अब मैं सॉल्व करना चाहता हूँ। ओके, ठीक है। अब देखने में सिंपल है, बस ये हुआ कि अब कांस्टेंट कोएफिशिएंट की बजाय यहाँ पे वेरिएबल कोएफिशिएंट आ गया, ठीक है। तो पहला काम आपने क्या करना है, आप देखिए आपका पीजी क्या है, पीजी है minus two over one minus z whole square, और नहीं मेरा ख्याल ये क्यू जी है, पी जी जीरो है, क्यू जी है और पी जी जो है वो यहाँ पे क्या है, जीरो है, क्योंकि फर्स्ट डेरिवेटिव मौजूद नहीं है। तो अगर मैं z is equal to zero देखूं तो मुझे देखें कि वो ऑर्डिनरी पॉइंट है, ठीक है, क्योंकि z is equal to zero पे क्यू जीरो मुझे क्या दे रहा है, माइनस टू, और पी जीरो मुझे क्या दे रहा है, वो तो है ही जीरो। तो इसका मतलब है कि ये क्या है, ऑर्डिनरी पॉइंट है, सिंगुलर पॉइंट नहीं है। तो अगर ये ऑर्डिनरी पॉइंट है तो अभी मैंने टेक्निक ऊपर सीखी है वो मैं यहाँ पे अप्लाई कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, अपना सोल्यूशन लिखूंगा n is equal to zero to infinity a n z to the power n, और चूंकि मैंने अभी y prime निकाला था ऊपर तो वो मैं दोबारा अब यहाँ पे लिख लेता हूँ। वेरिएबल मैंने n ही रखा है, आप कोई भी वेरिएबल रख सकते हैं, m कह लें n कह लें, डजेंट मैटर। तो ये मुझे पता है कि y prime जो है वो इक्वल होता है n प्लस वन। यहाँ पे मैंने एन प्लस नहीं, मुझे सेकंड डेरिवेटिव चाहिए ना तो वो क्या था? अभी जो सेकंड डेरिवेटिव निकाला है that is n plus two n plus one और कोएफिशिएंट था एन प्लस टू और z to the power n इसको आप अपनी क्वेश्चन में पुट करें तो आपका जो रिलेशन आएगा रिकरेंस रिलेशन वो कुछ ऐसा आएगा। Recurrence relation will be n plus two a n plus two minus two n a n plus one plus n minus two times a n is equal to zero. अब आप गौर फरमाएँ तो इसमें ए एन प्लस टू वाली टर्म भी है, प्लस वन वाली भी है, एन वाली भी है। तो इसका मतलब है कि अब मैं एक ए को दूसरे ए की फॉर्म में नहीं लिख सकता। जैसे मैंने ऊपर लिखा था ना कि मैंने एन एन प्लस टू को वापस जाते हैं ऊपर रेड बॉक्स में, ए एन प्लस टू को एन की फॉर्म में लिख लिया था, जिससे बड़ी आसानी से मुझे सारे कोएफिशिएंट मिलते जा रहे थे। अब ऐसा नहीं हो रहा। अब आपके पास जो रिकरेंस रिलेशन आ रहा है वो इतना खूबसूरत नहीं है, ठीक है ना। तो ये इसलिए ये मिसाल करवाई जा रही है कि हमेशा रिकरेंस रिलेशन आपका खूबसूरत सा आए लाजमी नहीं होता, लेकिन बहरहाल इसमें भी आप वही काम कर सकते हो, आप इसकी चॉइस ले सकते हो। इसमें याद रहे कि आपका जो एन है वो हमेशा ग्रेटर और इक्वल टू जीरो होता है। <clears throat> तो सॉरी, अब अगर मैं n is equal to zero लिखूं तो क्या आएगा, मेरी क्या टर्म बनेगी n is equal to zero पे, two a two minus n zero है तो सेकंड टर्म जीरो हो जाएगी, थर्ड टर्म माइनस आ जाएगा और two a naught equal to zero आ जाएगा। इसका मतलब है कि जो मेरा ए टू है that is a naught. N is equal to two ले लें, इवन वाले ले रहा हूं ना पहले, तो टू प्लस टू क्या आ जाएगा फोर, और टू प्लस टू क्या आ जाएगा four, minus two into two आ जाएगा फोर, और टू प्लस वन क्या आ जाएगा थ्री। और बल्कि ऐसा करते हैं इसको वन भी लेते हैं क्योंकि अभी इवन में भी ऑड आ रहा है तो एन एन वन ले लेते हैं पहले। तो एन को वन लें तो क्या आएगा three a three minus two a two और minus a one equal zero. तो अब देखें ए टू मैंने निकाला हुआ है ए नॉट, तो वो यहाँ पे पुट करें तो आपका three a three minus two a naught minus a one equal to zero, तो ये दूसरा रिलेशन आ गया।
फिर उसके बाद n is equal to two put करें तो क्या आएगा? Four a four minus four a three plus two a two equal to zero. अब मैंने ए थ्री और ए टू निकाला हुआ है तो वो मैं यहाँ पुट कर देता हूँ। ए बल्कि ऐसा करते हैं, इसको पहले फोर से डिवाइड करें तो ये आ जाएगा a four minus a three plus a two by two equal to zero. अब मैंने ए फोर निकालना है तो वो इक्वल आ जाएगा a three plus a two by two. मैं करूँगा नहीं इसको, लेकिन सिर्फ़ लिखता जा रहा हूँ। एंड सो ऑन तो जैसे जैसे आप देखें, आप आप स्टार्ट कहाँ से ले रहे हैं? आप स्टार्ट ले रहे हैं a two is equal to a naught से, फिर आप उसको पुट कर रहे हैं यहाँ पे तो यहाँ पे आपको दोनों ए नॉट और ए वन दोनों चाहिए। फिर यहाँ पे आपको ए थ्री और ए टू चाहिए तो ए थ्री में आपको ए नॉट और ए वन चाहिए। तो इसका मतलब है कि इसमें भी आपको ए नॉट और ए वन बताना पड़ेगा। अगर आपको वो पता होंगे तो आप सारे कोएफिशिएंट्स जो हैं वो निकाल लेंगे। ठीक है? लेकिन अब ये उतनी सीधी फार्मूला नहीं है जिस तरह से जिस तरह से क्यूट सा फार्मूला बन रहा था। लेकिन इस केस में भी आ, आप एक पावर सीरीज़ की एक आ, पहचानी शक्ल जानी पहचानी शक्ल बना सकते हो। तो वो वो कुछ इस तरह से बनती है यानी अगर आपने ये मैं आप किताब से ले रहा हूँ कि अगर आप पिक करें ए वन को माइनस टू ए नॉट और ए टू आपको पता है हमारा वो <clears throat> सॉरी ए नॉट है वो मैंने ऊपर लिखा ही हुआ है। और उसके बाद ए एन जो है वो ज़ीरो है for n greater than two ठीक है एन ग्रेटर देन टू अगर आप ले लें। तो इससे आपके पास एक सोल्यूशन नहीं मैं क्या कर रहा हूँ? One one second one second one second one second मुझे चाहिए क्या? ए नॉट और ए वन राइट तो ए नॉट को वन पुट कर लेते हैं। ओके ए नॉट को वन पुट करें पहले। तो y क्या आएगा आपके पास? Y होता है a naught plus a one z plus a two z square plus a three z cube plus so on. अच्छा ए नॉट को मैंने अगर वन ले लिया तो ए वन मेरा क्या बनेगा? So a two will be equal to this. Okay, a naught is 1 a2 is equal to a naught, इसका मतलब ये भी वन और उसके बाद मुझे चाहिए a1 तो a1 ए वन क्या आएगा? How do you find A one n is equal to zero पे मुझे मुझे मेरे पास ये चीज आ रही थी ना, ठीक है? इसका मतलब ए वन भी मुझे पिक करना पड़ेगा, ठीक है? तो ए वन जो है ना वो बुक ने पिक किया है माइनस टू ए नॉट एक एक दफा, और एक दफा शायद जीरो लिया है। चलें बहरहाल ए वन को minus A two two A naught लेते हैं, तो इसका मतलब है कि ए नॉट अगर वन है तो ए वन क्या हो जाएगा? माइनस टू। सो वाई मेरे पास क्या आ जाएगा? वन, फिर माइनस, क्योंकि ए वन जो है plus minus minus two z, ठीक है, ए वन पुट कर रहा हूँ, फिर ए टू आएगा which is equal to this, बस उसके बाद कोई टर्म नहीं आएगी, क्योंकि ए थ्री थ्री यहां से निकाल लें, ए थ्री निकाल लें, ए थ्री क्या आएगा जी? ए थ्री आएगा two A naught plus A one over three. अभी मैंने देखा कि जो ए वन है that was equal to minus two A naught, तो इसका मतलब ये जीरो हो गया, ठीक है। इसी तरह ए फोर जो है वो क्या है? A three plus A two over two. A three क्या है? जीरो, माइनस ए टू क्या है? माइनस ए नॉट, तो ए फोर भी क्या आ गया? Minus A naught and so on. तो सिर्फ क्या मुझे मिल रहा है, um, is it A two का मैंने क्या लिखा था? ए टू क्या था हमारा? ए टू ए नॉट था, plus A naught by two, तो ये क्या बनना चाहिए? A two is A naught, so A naught by two, so this should be A naught by two, right? तो ए थ्री जीरो है, A four A naught by two है, okay. So A one one आ गया, ए टू जो है वो ए वन, वन सेकेंड मैं क्या दोबारा लिखता हूँ इसको, ये चीजें जो है ना सारी खिचड़ी बन गई है, दोबारा लिखते हैं। A naught, A naught is one, A two is A naught, जिसका मतलब ए टू भी वन, ए थ्री इज क्या लिखा है ऊपर, A three, A three is zero, A three is zero and A four is A naught by two and so on. चलो लिखते हैं जी, वाई ऑफ जी क्या आएगा? वन और plus ए वन यहाँ पे मौजूद नहीं है, लेकिन हमने ऊपर देखा था कि ए वन जो है वो माइनस टू ए नॉट के इक्वल है। तो इसका मतलब ए वन जो है that is minus two a naught and a naught one है तो माइनस टू आ जाएगा। So minus two z plus a two की वैल्यू क्या है अगेन वन सो ये आ जाएगा जी स्क्वायर ठीक? फिर ए थ्री ज़ीरो है, फिर ए फोर आ गया ए नॉट बाय टू और ए नॉट हमारे पास क्या है वन सो ये वन बाय टू आ गया। तो इसका मतलब one by two z cube नहीं जी फोर क्योंकि क्यूब वाली टर्म ज़ीरो है एंड सो ऑन ठीक है? तो ये बनी है जी मेरे पास आ, कुछ चीज़। अच्छा इसके अंदर भी कंफ्यूजन है कि n is equal to two पे ज़ीरो लिया जा रहा है। क्यों लिया जा रहा है? ठीक है n is equal n greater than two के ऊपर अगर आप इसको ट्रंकेट करें तो फिर जो है वो ठीक है, मुझे अभी इसकी ज़्यादा डीपर रीजन नहीं पता, लेकिन यहाँ पे वो ये कह रहा है कि अगर आप n greater than to को लें तो वो डाइवर्ज करती हैं टर्म्स। हाँ मैंने इसको सॉल्व नहीं किया हुआ, लेकिन देखा जा सकता है। N is equal to two पे आपको ये वाली इक्वेशन मिल रही थी। इसका मतलब है कि मैंने n is equal to five n is equal to three पे नहीं जाना। तो इसका मतलब है कि n is equal to three भी मुझे निकाल लेनी चाहिए, क्योंकि मैंने this is n is equal to zero, n is equal to one, n is equal to two, n is equal to three. तो मैंने n is equal to two तक निकाली है, n is equal to three मैंने नहीं निकाली, राइट? लेकिन अगर आप वो निकालेंगे तो वो क्या आ जाएगी, ज़ीरो आ जाएगी। तो अगली टर्म्स भी क्या होनी चाहिए, ज़ीरो। ठीक है, ठीक है। तो n is equal to two के लिए ये सीरीज़ जो है वो आपको क्या दे रही है, ज़ीरो दे रही है। ठीक है, वो आपको निकालनी पड़ेगी। मैंने सिर्फ़ n is equal to two तक निकाला है, आप n is equal to three, four, five इस तरह करके निकालें सारी, तो वो ज़ीरो आएँगी, बिकॉज़ ये थ्री ज़ीरो हो गया ना, तो फिर आगे भी ज़ीरो चल चलेगा।
बहरहाल तो ये हमारे पास यहाँ तक ही आएगा और राइट तो ये हमारा सोल्यूशन है। अब आप देखें कि ये बड़ा नाइस सा सोल्यूशन है, इसको मैं यूँ लिख सकता हूँ, बल्कि ऐसा करते हैं, ये वन माइनस जी का स्क्वायर लिखा हुआ है। तो this is one of the solutions तो इसको वाई वन कह लें। This is one of the solutions ठीक है? दूसरा सोल्यूशन निकाला जा सकता है जब आप पिक करेंगे। यहाँ मैंने पिक किया था ए वन को माइनस टू ए नॉट और ए नॉट को मैंने पिक किया था वन। ठीक है तो दूसरे सोल्यूशन के लिए ए नॉट को वन है, लेकिन a naught a n is a naught. A naught को वन हमने पहले भी पिक किया हुआ है। तो अगर ए नॉट को वन पुट करें तो ए टू वन हो जाता है। और ए वन अगेन मुझे पुट करना, देखना पड़ेगा। अच्छा इसमें ये कर रहे हैं कि <clears throat> जो इसके अलावा जितनी भी टर्म्स हैं उनको ज़ीरो ले रहे हैं। For all n greater than zero I think so अगर इस तरह ही केस है तो फिर हो सकता है। नहीं ज़ीरो नहीं ले रहे। A n is equal to a naught ले रहे हैं। Okay a n is equal to a naught ले रहे हैं। ये है जी उनकी चॉइस तो इसका मतलब ये है कि अगर ए टू ए वन लें तो वो क्या होगा? ए नॉट ए टू लें तो वो क्या होगा? ए नॉट ए थ्री लें तो वो क्या होगा? ए नॉट और ये सारे क्या हैं? वन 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 तो ये तो बड़ा आसान सा केस हो गया। तो फिर आप इसको लिखें वाई टू चले कह लें that will be equal to what पहली टर्म क्या आएगी? वन दूसरी टर्म क्या आएगी? जी तीसरी आएगी जी स्क्वायर फिर जी क्यूब फिर सो ऑन तो ये किस चीज़ की सीरीज़ लिखी हुई है? ये one minus z to the power minus one है। मतलब ये कि ये one over one minus z लिखा हुआ है। इस सीरीज़ को अगर आप बाइनोमियल थ्योरम लगा के खोलें तो आपको ये चीज़ मिल जाएगी। ओके सो हमारा जनरल सॉल्यूशन जो है, वो क्या होता है? लीनियरली इंडिपेंडेंट सॉल्यूशन से बनता है। तो y is equal to c one y one plus c two y two इसका मतलब c one over Y one is one minus z square plus C two over one minus z. तो ये अब आपने जो है वो इसका जनरल सोल्यूशन निकाल लिया है। ठीक है, तो मकसद सिर्फ ये है कहने का कि जब आप का रेकरेंस रिलेशन जो है वो बहुत खूबसूरत सा निकलता है, जैसा कि इस एग्जांपल में हमने देखा इस बॉक्स के अंदर, तो फिर जरा काम करना आसान हो जाता है। लेकिन अगर आपके पास रेकरेंस रिलेशन थोड़ा सा गड़बड़ कर रहा है, जैसा कि इस केस में रेकरेंस रिलेशन आप देखें कहाँ पे लिखा हुआ, ये लिखा हुआ है, तो वो इतनी नाइस फॉर्म के अंदर नहीं है कि आप एक ए को बाकी ए की फॉर्म में डायरेक्ट फार्मूला बना के लिख लें, तो फिर वहां पे थोड़ा सा आपको एक्स्ट्रा काम करना पड़ता है। इसी तरह से अब देखें इसमें थ्री टर्म्स आ रही है ना रेकरेंस रिलेशन में, ऊपर जो है एग्जांपल में सिर्फ टू टर्म्स आ रही थी, एन प्लस टू और एन, यहाँ पे एन प्लस वन वाली टर्म भी आ रही है, एक्स्ट्रा टर्म आ रही है। तो जितनी टर्म्स रेकरेंस रिलेशन में बढ़ती जाएंगी आपका प्रॉब्लम उतना ज्यादा जो है वो कॉम्प्लेक्स होता जाएगा, और ऑफ कोर्स उसको करने के लिए थोड़ा सा आपको ज्यादा काम करना पड़ेगा। लेकिन इन तमाम के अंदर जो बेसिक टेक्निक है वो आप देख रहे हैं कि ए नॉट और ए वन ये आपको स्पेसिफाई करने पड़ते हैं, आपको पिक करने पड़ते हैं। जो भी आप पिक करेंगे उसके हिसाब से आपकी सीरीज बन जाएगी। तो अगर तो आप सीरीज बनाने में कामयाब हो जाते हैं तो वो एक अच्छी चीज है। Power series अगर मशहूर शक्ल में आ जाती है जैसे यहाँ पे आ गई, अगर नहीं आती तो फिर आप उस सीरीज को एज it is लिख देंगे, उस सोल्यूशन को जो भी फॉर्म में आया होगा, अगर उसका कोई फार्मूला आपको नहीं बन पा रहा तो आप उसका एज it is solution जो है खुली हुई सीरीज, ओपन सीरीज की शक्ल में आप लिख सकते हैं। लेकिन आपको बस ये साथ मेंशन करना पड़ेगा कि ये सीरीज जो है ये कन्वर्जेंट है, और उसके लिए फिर आपको चेक भी करना पड़ेगा, सीरीज टेस्ट लगाने पड़ेंगे जो हमने शायद पहले पहले किसी सेशन में किए भी थे। सीरीज टेस्ट लगा के आप उसकी कन्वर्जेंस को चेक करेंगे, अगर वो कन्वर्जेंट नहीं है तो फिर वो आपका सोल्यूशन नहीं होगा। तो कन्वर्जेंट Power Series होना लाजमी है ताकि आप ODEs को सॉल्व कर सकें, फाइनाइट सॉल्यूशन निकाल सकें। ठीक है जी, तो इसके बाद ये हमने सारी डिस्कशन जो की है ये सिर्फ और सिर्फ ऑर्डिनरी ऑर्डिनरी सॉल्यूशन की की है। ऑर्डिनरी सॉल्यूशन जो है वो कैसे करना होता है, तो इसके मैं स्टेप्स बता देता हूँ ऑर्डिनरी पॉइंट के, कि जो स्टेप्स हैं सॉल्यूशन के वो क्या हैं। तो ये किस्म की समरी भी हो जाएगी। तो सबसे पहला स्टेप आपका क्या हुआ करेगा, सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने चेक करना है कि आपका ऑर्डिनरी पॉइंट है या नहीं।
कौन सा पॉइंट जो है वो ऑर्डिनरी पॉइंट है। Check ordinary point. Ordinary point check करने का मतलब ये होगा कि आपका P Z naught and Q Z naught जो है वो एनालिटिक होने चाहिए, फाइनाइट वैल्यू होनी चाहिए उनकी। सेकंड ये है कि अगर आपको ऑर्डिनरी पॉइंट मिल गया, लेट से जी नॉट आपका ऑर्डिनरी पॉइंट है, तो फिर उस जी नॉट के ऑर्डिनरी पॉइंट के इर्द गिर्द आप अपना जो है पावर सीरीज लिखेंगे। जनरल पावर सीरीज को आप इस तरह से लिखेंगे, A N times Z minus Z zero to the power N. अगर आपका जी नॉट जीरो है तो ये बड़ी सादा सी शक्ल ले लेता है, फिर ये सिर्फ वाई जी रह जाएगा क्योंकि जी नॉट जीरो हो गया अगर आपका ऑर्डिनरी पॉइंट जीरो है, ओरिजिन है। फिर आप तीसरा क्या काम करेंगे, आप प्लग करेंगे इस वाई ऑफ जी को and y prime of z को and y double prime of z को, जितने भी डेरिवेटिव हैं, second order है तो ये अपनी second order ODE में पुट कर देंगे। जब आप ये काम करेंगे तो उसके बाद चौथा स्टेप आपका ये होगा कि कंपेयर कोएफिशिएंट, बल्कि नहीं, ईच कोएफिशिएंट, उसको ऐसी फॉर्म के अंदर लाना है कि each coefficient of same exponent, बल्कि नहीं, इसको each coefficient of same same exponent, मतलब सेम पावर वाले आपका जो वेरिएबल है उसकी जो पावर है उनको आपने इक्वेट करना है। जब आप पावर्स को इक्वेट करेंगे तो उनके कोएफिशिएंट्स जो हैं वो सारे के सारे जीरो हो जाएंगे, क्योंकि राइट हैंड साइड पे जीरो है, मस्ट बी जीरो। ठीक है, जब ये कर लेंगे तो फिर आपको क्या होगा, पांचवें स्टेप के अंदर आपको रेकरेंस रिलेशन मिल जाएगा। जब आपको रेकरेंस रिलेशन मिल जाए तो समझ लें आपका काम हो गया। अगला काम ये है कि अब आप पिक करेंगे A naught and A one, ठीक है, और बस A naught A one pick करें तो आपका जो सोल्यूशन है वो निकल आएगा। Then y of z minus z naught जो ऊपर आपने लिखा था is your solution. तो अगर second order है तो दो सोल्यूशन निकालने पड़ेंगे आपको, तो इसका मतलब आपको दो दफा दो डिफरेंट चॉइसेस लेनी पड़ेंगी ए नॉट और ए वन की। तो ये वो स्कीम है जो Power Series Method में इस्तेमाल होती है।